और बच्चों क्या हालचाल है आप सभी का? Welcome to my YouTube channel techtipnow. Well, अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं Computer network को, जो कि है यूनिट नंबर 3 IP Class 12 का, और जो CBSE ने सिलेबस सजेस्ट किया है उसी की बेसिस पे ये आपकी स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा सारे टॉपिक्स को हम कवर करने जा रहे हैं। दो पार्ट्स में है, एक तो पहला पार्ट जो है वो पूरा Computer network का है और उसके बाद दूसरा जो पार्ट है वो बेसिकली आपके Internet and web से रिलेटेड है। आइडियली IP का जो सिलेबस है वो ज़्यादा अलाइंड है किसके लिए, Internet and web के, लेकिन Computer network का भी बेसिक Introduction है। मैं पहले आपको अपना सिलेबस शेयर करता हूं जो CBSE ने सजेस्ट किया है, उसको हम देख लेते हैं। जैसे ये है unit number 3 introduction to computer network, जिसमें introduction to networks, types of networks, then network devices, network topologies, ये पूरा तो आपको करना ही करना है। उसके बाद में आपको पढ़ना है Introduction to Internet, जिसमें यूआरएल, डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, इसके applications, then web, email, chat, voice over internet protocol. उसके बाद वेबसाइट, जिसमें उसका introduction, then difference between website and web page, static versus dynamic page, web server, hosting of website, then web browser, जिसमें मेनली आपका है add on and inserts and what your cookies. तो चलिए फिर एक एक करके सारे ही पॉइंट्स को आप डिस्कस करना शुरू करते हैं। यहाँ पर भी वो सारे टॉपिक्स जो मेरे इस पर्टिकुलर सेशन के वो आपको दिख रहे होंगे, आप इसको भी पॉज करके देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं सबसे पहले कि Computer network क्या होता है। और वीडियो अगर पसंद आएगा तो लाइक और शेयर जरूर कर लीजिएगा। और दूसरी बात ये कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन को आप चेक करना, आपके IP Class 12 का कंप्लीट स्टडी मटेरियल का सबका लिंक, चाहे वो प्लेलिस्ट की आप बात करो, Sample Papers की बात करो, एमसीक्यू की बात करो, नोट्स की अगर आप बात करें, हर चीज का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाके आप प्लीज चेक करिएगा। तो अब बात होती है Computer network की। सबसे पहले तो बात आ रही है नेटवर्क। नेटवर्क का मतलब क्या होता है? नेटवर्क को सीधे सीधे बोलता है चैन ऑफ एनीथिंग, ठीक है ना। अब चैन ऑफ एनीथिंग का मतलब जैसे आपके घर में मोती की माला है, अब वो जितने भी माला है अगर आप उसको उसमें मोतियों को सबको आपस में कनेक्ट कर देंगे तो ये क्या बन जाती है, एक चैन बन जाती है। उसी तरह से Computer network का मतलब नेटवर्क ऑफ क्या बोल दिया हमने, कंप्यूटर। नेटवर्क ऑफ क्या हो गया, कंप्यूटर। अब आपके पास घर में 3 कंप्यूटर हैं, आपने क्या किया, थ्रू केबल या वाईफाई भी आप कर सकते हो आजकल तो। तो अगर आप इसको आपस में कनेक्ट कर दोगे तो ये क्या बन, बन जाता है आपका एक Computer network. आप बोलेंगे सर Computer network का फायदा क्या? फायदा बहुत सारा है, उन फायदे को फिर हम आगे चल के देखते हैं। तो मेन तो ये रहता है कि भाई आपके इसमें रिसोर्सेज को आप शेयर कर सकते हो, इंफॉर्मेशन को ज़्यादा से ज़्यादा मैनेज कर सकते हो। You know, आप एक प्रिंटर को कनेक्ट कर दो यहाँ से, उससे ये तीनों एक जगह एक कंप्यूटर से आपने कनेक्ट किया और तीनों से उसको आप एक्सेस कर सकते हो, तो आपकी इंफ्रास्ट्रक्चर की कॉस्ट भी बचती है। तो इस तरह से बहुत सारे इसके एडवांटेजेस हैं किसके, आपके Computer network के। तो एक छोटा सा Introduction है Computer network का। अब अगर आप इसको सिस्टमेटिकली डिफाइन करने की बात करो तो now days Computer network को बोलते हैं it is group of connected devices. अब यहाँ पे जो चेंज हो रही है इसकी डेफिनेशन आजकल वो हो रही है डिवाइसेस। क्यों?
खाली कंप्यूटर तक आपका जो है नेटवर्क सीमित नहीं रह गया है। क्यों? क्योंकि आपके Computer network में कंप्यूटर भी हो सकता है, लैपटॉप भी हो सकता है, प्रिंटर भी हो सकता है, स्कैनर भी हो सकता है, मोबाइल डिवाइसेस भी कनेक्ट कर सकते हो। तो ये सारे के सारे डिवाइसेस जब किसी एक सिंगल नेटवर्क में कनेक्ट हो जाते हैं तब हम उसको बोलते हैं क्या आपका Computer network. और भाई Computer network का जैसे मैंने आपको सबसे पहली बात बताई कि जो प्रमुख कार्य है, उद्देश्य है, वो है कम्युनिकेशन। ठीक है, कम्युनिकेशन अमंग द डिवाइसेस। एक ही जगह बैठ के आप क्या कर सकते हो, कम्युनिकेशन कर सकते हो। अब जैसे कि भैया आजकल आपका सीसीटीवी कैमरा है, आपने घर में लगाया लेकिन आपके मोबाइल से वो कनेक्टेड है। आप दुनिया के किसी भी कोने में रहेंगे तो आप क्या कर सकते हो, आप देख सकते हो घर में क्या हलचल हो रही है उस कैमरे के द्वारा। तो ये चीज क्या है, Computer network का ही एक प्रकार है। तो ये बात हुई हमारे Computer network की। इसका जो सबसे वृहद रूप है, जो सबसे लार्जेस्ट नेटवर्क होता है, वो हमारा क्या होता है, Internet. ठीक है, तो जो Internet है ना, वो Computer network का ही परिणाम है, या Computer network का जो सबसे बड़ा टाइप है वो आपका क्या है, आपका Internet होता है। और इसमें सारे हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर रिसोर्सेज को क्या कर सकते हैं, कम्युनिकेशन तो आप करते ही करते हो, सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर को भी रिसोर्सेज को क्या करते हैं, शेयर करते हैं। बात आती है Computer network के इस्तेमाल की, एडवांटेजेस की या यूजेस की अगर आप बात करें तो सबसे प्रमुख इसका जो यूज है दैट इज है रिसोर्स शेयरिंग। रिसोर्स शेयरिंग का मतलब है जितने भी हार्डवेयर के रिसोर्सेस हैं, सॉफ्टवेयर के रिसोर्सेस हैं, इनको शेयर करवाना। भाई आपका कंप्यूटर का नेटवर्क बना हुआ है, मैं बैक में चलता हूं, ठीक है। मान लीजिए यहां पर ये आपका दो कंप्यूटर है, तीन कंप्यूटर आपने कनेक्ट किए, अभी थोड़ी देर पहले बताया। अब आपको तीनों कंप्यूटर से प्रिंट निकालना है तो या तो तीनों के लिए सेपरेट प्रिंटर लगाओ या यहां पर एक प्रिंटर कनेक्ट कर दो। चूंकि ये सब आपस में कनेक्टेड है तो ये कंप्यूटर भी इसको, इस प्रिंटर को क्या कर सकता है, एक्सेस कर सकता है। तो ये क्या हुआ, हार्डवेयर को एक्सेस करना। इसी कंप्यूटर में अगर आपका सीडी ड्राइव लगा हुआ है, क्या लगा हुआ है, सीडी ड्राइव, तो उसको भी ये तीनों क्या कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप you know hardware resources को एक्सेस कर सकते हो। इसी तरह से जो सॉफ्टवेयर के रिसोर्सेस हैं, जिसमें सबसे प्रमुख है ईआरपी, एंटरप्राइज रिसोर्स प्लानिंग या ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर्स। आपने जैसे ईआरपी का मतलब ये है कि मान लीजिए सपोज स्कूल की आप बात करते हो, आपके स्कूल में आपके एडमिन में ऐसा तो है नहीं कि जैसे मान लीजिए ये आपका एडमिन डिपार्टमेंट है जो आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये मैं इस यहाँ पे इस नेटवर्क की आप बात करिए। अब मान लीजिए ये ऑफिस है, तो ऑफिस में आपके ये चार पांच कंप्यूटर कनेक्टेड है, प्रिंटर इससे कनेक्टेड है, आपका लैपटॉप ऑफिस का कनेक्टेड है।
यहाँ पर आपका ये फोटोकॉपी मशीन भी लगा हुआ है, प्लस मोबाइल वगैरह जो भी। अब यहाँ पर आपके स्कूल का एक सॉफ्टवेयर है, ठीक है ना, मैं बात कर रहा हूँ किसकी, स्कूल के सॉफ्टवेयर की, जिसमें आपका फीस मैनेज हो रहा है। एक कंप्यूटर लाइब्रेरी में लगा होगा, उसमें लाइब्रेरी का रिकॉर्ड या बुक्स का रिकॉर्ड मैनेज हो रहा है। एक ऑफिस में जो लगा है उसमें फीस जैसे मैंने बोला मैनेज हो रहा है। एक एडमिन में लगा हुआ है जहां पे सारे स्टूडेंट्स का रिकॉर्ड मैनेज हो रहा है। एक आपके you know exam department में लगा है जहां पे पूरे एग्जामिनेशन का रिकॉर्ड मैनेज हो रहा है। तो अब ये सब कार्यों को करने के लिए सब में एक सॉफ्टवेयर डला हुआ है जो आपस में एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है। तो इस प्रकार से सॉफ्टवेयर की रिसोर्सेज को भी आप प्रयोग कर सकते हैं। इंफॉर्मेशन रिसोर्स तो प्रमुख उद्देश्य होता ही है इंफॉर्मेशन। आपने कंप्यूटर का नेटवर्क बनाया है, तीन चार दस पंद्रह जितने भी कंप्यूटर है उन सभी कंप्यूटर के जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं, शीट्स हैं, रिपोर्ट्स हैं, वो एक दूसरे के साथ at any point of time आप क्या कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। और इसके अलावा जो एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जैसे एक कंप्यूटर है एक जीबी का, ठीक है, एक कंप्यूटर एक जीबी, तो दस कंप्यूटर आपस में कनेक्ट है तो इसकी कैपेसिटी कितनी हो गई, टेन जीबी हो गई, तो स्टोरेज की क्षमता भी बढ़ जाती। तो ये हुआ आपका रिसोर्स शेयरिंग। अब रिसोर्स शेयरिंग के बाद में इसी में अगला पॉइंट है कि भैया अगर आपने, जैसे मैंने आपको पहले भी बोला, तीन कंप्यूटर से आपने जो है एक पर्टिकुलर डिवाइस प्रिंटर कनेक्ट किया, तो आपने दो प्रिंटर की कॉस्ट भी तो बचा ली, तो कॉस्ट इफिशियंट भी हुआ। Collective user information, multi user environment है, एक साथ एक से ज्यादा लोग बैठ के एक ही प्रोजेक्ट पे कार्य कर सकते हैं, तो इसको बोलते हैं मल्टी यूजर इन्वायरमेंट। फिर improved communication and information availability, 24/7 आपके पास इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। कम्युनिकेशन भी जो होता है वो आपका इंप्रूव इंप्रूव हो जाता है, बिकॉज जैसे मैंने कैमरा की बात की, आप किसी भी लोकेशन पे बैठे हैं, इंटरनेट की अगर आप बात कर रहे हैं, देखिए इंटरनेट में क्यों बोला, क्योंकि ये वाइड एरिया नेटवर्क या Computer network का सबसे लार्जेस्ट फॉर्म होता है। तो इंटरनेट में आप क्या दुनिया के किसी भी कोने में बैठ के किसी भी टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन को कहीं से भी एक्सेस कर सकते हो। So that is what basically improved communication. तो इस प्रकार से हम different you know computer network के एडवांटेजेस देख सकते हैं, आप यूजेस भी इसको बोल सकते हो। अगला जो हमारा पॉइंट है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो ज्यादातर आपके क्वेश्चंस इससे रिलेटेड पूछते भी हैं एक नंबर दो नंबर के, वो है आपका नेटवर्क टोपोलॉजी। टोपोलॉजी का मतलब सीधे सीधे देखिए हम बात कर रहे हैं क्या, लेआउट ऑफ स्ट्रक्चर। आपकी स्क्रीन पे यहाँ पे different types of you know layouts दिख रहे होंगे। जैसे यहाँ पर देखिए एक सिंगल स्ट्रेट लाइन से सब कनेक्टेड है, यहाँ पर ये सर्कल का शेप बन रहा है, यहाँ स्टार का शेप बन रहा है, यहाँ सारे कंप्यूटर एक दूसरे के साथ इंडिपेंडेंटली कनेक्टेड है। तो नेटवर्क टोपोलॉजी का मतलब होता है लेआउट ऑफ स्ट्रक्चर, जो कि Computer network में डिफाइन करता है कि किस पैटर्न में सारे डिवाइसेस, डिवाइसेस में कंप्यूटर, मोबाइल सब चीज हो सकती है, प्रिंटर भी हो सकता है, एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है। बट प्रमुख रूप से क्या है, आपका कंप्यूटर कनेक्टेड होता है। जब आप नेटवर्क टोपोलॉजी की बात करते हो तो आपकी स्क्रीन में दिख रहा है, इसको हम बोलते हैं बस, इसको हम लोग बोलते हैं रिंग, इसको बोलते हैं स्टार, इसको बोलते हैं क्या, मैश। तो जब टोपोलॉजीज के टाइप्स की बात आती है तो स्टार, बस जिसको लीनियर भी बोलते हैं, रिंग जिसको सर्कुलर भी बोला जाता है, ट्री होता है और मैश होता है। यहाँ पे ट्री का एग्जांपल मैंने नहीं दिखाया आई गेस, बट ये अलग अलग प्रकार के क्या होते हैं, टोपोलॉजीज होते हैं। इसको भी आपको समझना बहुत जरूरी, कौन सा लेआउट आपके लिए सूटेबल होगा। वैसे तो मैं बात करूं यहाँ पर जो स्टार टोपोलॉजी है ना, वही सर्वाधिक प्रयोग होता है 95% ऑफ द टाइम। तो चलिए शुरुआत भी हम स्टार टोपोलॉजी से ही करते हैं। देखिए स्टार टोपोलॉजी आप देख के समझ पा रहे होंगे, यहाँ पर सेंट्रल में एक डिवाइस है जिससे कि बाकी सारे डिवाइसेस क्या हैं, आपस में कनेक्टेड होते हैं, ठीक है। अब ये जो सेंट्रल डिवाइस आप यहाँ पे देख पा रहे हो, इसको या तो आप हब बोलते हैं या हब का प्रयोग कर सकते हैं, या फिर दूसरा आप बोलोगे स्विच का प्रयोग कर सकते हैं। दोनों में से कोई एक डिवाइस सेंट्रल में होता है जिससे बाकी सब क्या होते हैं, आपस में कनेक्टेड होते हैं। और सबसे ज्यादा यूज होने वाली टेक्नोलॉजी, सॉरी टोपोलॉजी जो है वो आपकी स्टार टोपोलॉजी होती है। तो जैसे मैंने बोला all nodes are connected to each other, लेकिन वो डायरेक्टली एक दूसरे के साथ कनेक्टेड नहीं होते, वो कनेक्टेड होते हैं एक सेंट्रल डिवाइस से जिसे हब या स्विच बोलते हैं। तो कोई भी इंफॉर्मेशन ये भेजेगा तो पहले ये सेंट्रल डिवाइस में आएगा। मान लो यहाँ पे थोड़ा सा इसको क्लियर कर लो, बीच में अगर ये हब लगा हुआ है, ठीक है। अब ये अगर कोई भी इंफॉर्मेशन भेजेगा तो पहले हब के पास आएगा या स्विच के पास, वहां से फिर वो बाकी कंप्यूटर्स में क्या होता है, ट्रांसमिट होता है। तो ये बात हुई स्टार टोपोलॉजी की। अब बात होती है स्टार टोपोलॉजीज के एडवांटेजेस की। तो देखिए सबसे पहली बात तो ये सबसे कम खर्चीला, इट इज लेस एक्सपेंसिव, आसानी से आप इसको इंस्टॉल और अपडेट कर सकते हैं। ट्रबल शूटिंग इसकी काफी आसान होती है। इट इज रोबस्ट नेटवर्क का मतलब ये है कि अगर मान लो ये डिवाइस यहाँ से खराब हो गया, काम करना इसने बंद कर दिया, तो इसका मतलब ये नहीं कि पूरा का पूरा नेटवर्क जो है वो ठप हो जाएगा, नेटवर्क बाकायदा चलता रहेगा। किसी एक डिवाइस के बंद होने से नेटवर्क में कोई इफेक्ट नहीं आता है। और आसानी से यहाँ पर कोई भी एक केबल खींचो और नया ऐड को, सॉरी नया डिवाइस को आप क्या कर सकते हो, कनेक्ट कर सकते हो। So these are you know different advantages of star topology. जहां तक बात है इसके डिसएडवांटेजेस की, तो ये है कि इसमें जो बीच में हब लगा रहता है, यहाँ पे मैंने ये फोटो में कंप्यूटर डाल दिया है, इसको आप बोल सकते हैं कि यहाँ पर हब या स्विच लगा है। अगर ये हब और स्विच मान लो किसी कारण से खराब हो गया तो पूरा का पूरा नेटवर्क जो है वो शट डाउन हो जाएगा, वो बंद हो जाएगा। तो ये वन ऑफ द डिसएडवांटेज है। सेकेंड है performance of entire network depends upon central device. पूरे की पूरी इस नेटवर्क की परफॉर्मेंस इस सेंट्रल डिवाइस हब या स्विच पे क्या होती है, डिपेंड करती है। तो ये भी एक प्रकार से डिसएडवांटेज है। तो नोड्स के you know highly configured होने से कुछ फायदा नहीं है, मेन जो आपका हब या स्विच है उसकी जो परफॉर्मेंस है उसी पर स्टार टोपोलॉजी की परफॉर्मेंस डिपेंड करती है। और इसमें जो है केबल जो है आवश्यकता से अधिक लग सकती है, ये भी इसका एक डिसएडवांटेज बोल सकते हैं। इसी तरह से अगला जो टोपोलॉजी है इसको हम बोलते हैं बस या लीनियर टोपोलॉजी। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे ये एक मेन केबल लगी हुई है, इसको हम बैकबोन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? बैकबोन। इसी से बाकी सारे डिवाइसेस क्या हैं, एक दूसरे के साथ कनेक्टेड होते हैं। तो इसको सिंगल केबल के थ्रू बोल सकते हैं जिसमें सारे कंप्यूटर एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं लीनियर फॉर्म में, और इस केबल को बैकबोन बोला जाता है। तो ऐसी टोपोलॉजी को हम बोलते हैं बस टोपोलॉजी। यहां पर इंफॉर्मेशन जब ट्रांसमिट की जाती है किसी एक नोड के द्वारा तो ये सभी नोड तक पहुंचती है, भले ही वो इंफॉर्मेशन बाकी सभी नोड्स के काम की हो या ना हो, लेकिन वो प्रोसेस उसी you know node के द्वारा की जाएगी जहां पर एक्चुअली उसको प्रयोग में लाना है। ठीक है, बाकी सारे जो नोड्स होते हैं पहुंचेगी, लेकिन वहां पर वो इंफॉर्मेशन क्या हो जाती है, डिनाई हो जाती। That is what your bus topology. अब जब इसके एडवांटेजेस की आप बात करेंगे तो इसको भी ध्यान रखिएगा एडवांटेजेस में। सबसे पहली बात तो ये कि सबसे ये सिंपल और you know सबसे छोटे नेटवर्क के लिए सबसे सूटेबल होता है। सबसे कम मात्रा में you know cable की इसमें आवश्यकता पड़ती है। ये स्मॉल नेटवर्क के लिए सबसे बेहतरीन है, कॉस्ट इफेक्टिव है, आसानी से इसमें भी नोड को ऐड करके आप बढ़ सकते हैं, इसको एक्सपेंड कर सकते हैं। ये कुछ इसके एडवांटेजेस हैं। डिसएडवांटेजेस की अगर आप बात करेंगे तो लार्ज नेटवर्क के लिए बिल्कुल सूटेबल नहीं है, क्योंकि बस नेटवर्क में जैसे सारे नोड्स तक पहुंचता है तो ये काफी एग्जॉस्टिव हो जाएगा अगर आप बड़े नेटवर्क के लिए बस टोपोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं। दूसरी, अगर ये बैकबोन जो सेंट्रल केबल आप देख रहे हो ये वाली, अगर ये किसी कारण से फेल हो जाए तो पूरा का पूरा नेटवर्क आपका ठप हो जाएगा, पूरा शटडाउन हो जाएगा नेटवर्क। इसका डिजाइन तो सिंपल है, लेकिन इसमें अगर कहीं किसी नोड में फॉल्ट आ जाता है तो उसको डायग्नोज करने में बड़ी प्रॉब्लम होती है। और ये network as compare to sorry topology as compare to other topology क्या होता है, स्लो होता है। तो ये कुछ इसके डिसएडवांटेजेस हैं that you all should know. The next is what your tree topology. यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसे स्टार बस टोपोलॉजी के नाम से भी जाना जाता है, इसको ध्यान दीजिए। आप यहाँ पे देखेंगे कि इसमें भी एक मेन सेंट्रल केबल है, जिससे क्या हो रहा है, एक कंप्यूटर कनेक्टेड है, फिर उसके हिरारिकल स्ट्रक्चर में अदर कंप्यूटर्स कनेक्टेड है, फिर इससे भी यहाँ पे फर्दर you know दूसरे कंप्यूटर कनेक्टेड हो सकते हैं। तो ये स्टेजेस में जो होता है एक प्रकार का नेटवर्क बनता है। तो डिफरेंट लेवल्स में इसमें क्या होता है, कंप्यूटर एक दूसरे के साथ कनेक्टेड होते हैं। तो जो मेन डिवाइस है इसमें जो ये बोलते हैं सबसे लोअर ऑर्डर है, जैसे ये केबल है और ये हाई लेवल है, इसके बाद ये उसका लो लेवल होता है, उसके बाद ये फर्दर इसका क्या होता है, लो लेवल होता है। तो लो लेवल के जो कनेक्टेड होते हैं डिवाइस हायर लेवल से, वो बिल्कुल एक ट्री का स्ट्रक्चर फॉर्म करते हैं। ये लोअर लेवल है, इससे हायर, तो आपको देख के समझ में आ रहा होगा ट्री का फॉर्म ले रहे हैं। और एक प्रकार से ये पेरेंट चाइल्ड का you know kind of hierarchy भी बनाते हैं। यहाँ पर क्या है, इसके पास डाटा आएगा, फिर ये फर्दर इसको क्या करता है, ट्रांसमिट कर देता है। तो ये एक आपका क्या हुआ, ट्री टोपोलॉजी का स्ट्रक्चर हुआ। एडवांटेजेस की अगर आप बात करें तो पहला ये कि ये जो बड़े से बड़े नेटवर्क होते हैं उसके लिए ज्यादा सूटेबल है, जैसे बस टोपोलॉजी वो स्मॉल नेटवर्क के लिए।
लेकिन बड़े लेवल पे अगर आपको नेटवर्क क्रिएट करना है तो आप प्रयोग कर सकते हैं किसका, ट्री टोपोलॉजी का। अगली बात यह कि कोई नेटवर्क का नोड अगर जैसे आप देखो लोअर लेवल पे फेल होगा तो उससे पूरा का पूरा आपका ट्री टोपोलॉजी या Computer network शटडाउन होगा, ऐसा नहीं है। तो ये किसी नोड के फेल होने से पूरी तरह से ठप नहीं होगा। ये एक बहुत ही फ्लेक्सिबल नेटवर्क है क्योंकि at any point of time आप कहीं पर भी इसमें इस तरह से क्या कर सकते हैं, लेवल्स बढ़ा सकते हैं Computer network के कंप्यूटर डिवाइसेस को ऐड करके। इसके लिए लार्ज कम्युनिटी अवेलेबल है थ्रू द Internet आप बोल सकते हैं, जहां पर आपको इसके सॉल्यूशन मिल जाएगा और ये हाईली सिक्योर्ड नेटवर्क आपको क्या करता है, प्रोवाइड करता है। तो ये इसके कुछ एडवांटेजेस हैं। जहां तक बात है इसके डिसएडवांटेजेस की, तो अगेन जैसे इसमें ये जो मेन सेंट्रल केबल दिख रही है आपको ब्लू कलर की, अगर ये फेल हो गई तो इसका मतलब पूरा नेटवर्क क्या हो जाएगा आपका, फेल हो जाएगा। अगर हायर लेवल का कोई भी you know computer fail होगा तो उसके नीचे लोअर नेटवर्क, लोअर ऑर्डर के जितने भी डिवाइसेस हैं उनमें भी कम्युनिकेशन नहीं हो पाएगा। तो मतलब वो पूरा का पूरा जो you know hierarchy है वो पूरी की पूरी क्या हो जाती है, डाउन हो जाती है। चूंकि यहाँ पर ज्यादा नंबर ऑफ कंपोनेंट्स और केबल लगे हुए रहते हैं इसलिए इसका जो मेंटेनेंस है वो टफ होता है। तीसरा आई मीन जो नेक्स्ट पॉइंट है वो ये कि ये एज कंपेयर टू बस और स्टार ज्यादा एक्सपेंसिव और कॉम्प्लेक्स नेटवर्क होते हैं। तो ये कुछ इसके डिसएडवांटेजेस हो गए। The next we are going to discuss about mesh topology. Mesh topology को आप बोल सकते हैं कि ये एक प्रकार से ऐसा नेटवर्क है जहां पर आपका ये जो कंप्यूटर है ये क्लाइंट और सर्वर दोनों का काम करता है। क्लाइंट और सर्वर का मतलब ये कि कभी ये डेटा को रिसीव करेगा और कभी ये सेंड करेगा तो सबको मिल जाएगा। आप नोटिस करेंगे यहाँ पे जितने भी आपस में you know devices हैं एक दूसरे के साथ कनेक्टेड रहते हैं। ऐसा नहीं कि जैसे स्टार में मेन डिवाइस से बाकी सब कनेक्टेड है, या ट्री में एक हिरार्की बनी रहती है कि एक मेन डिवाइस से बाकी सब कनेक्टेड है। यहाँ पे कोई भी नेटवर्क किसी सॉरी कोई भी कंप्यूटर या कोई भी डिवाइस किसी भी डिवाइस के साथ एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हो सकता है। तो ईच नोड जो होता है ना, मतलब all the nodes are connected to every other node individually. Each node is capable to send and receive information to and from. मतलब जो मैंने आपको बताया कोई भी नोड डाटा भेज भी सकता है और रिसीव कर सकता है कहीं से भी। और यहां पर जो सबसे बड़ी बात है कि मेश टोपोलॉजी जब आप यूज करते हैं ना तो इसमें कोई भी सेंट्रल डिवाइस का प्रयोग नहीं किया जाता, जैसे मैंने आपको अभी बताया, क्योंकि all the nodes are behaves like या all the nodes behaves like और can behave like either server और you can say what your client. तो ये हुआ मेरा मेश टोपोलॉजी जो वायर्ड और वायरलेस कुछ भी हो सकता है। तो आजकल ये भी आप जानते ही होंगे। बात आ रही है एडवांटेजेस की, तो ये how, high amount of traffic को मैनेज कर सकता है। It is a robust network, मतलब अगर कोई नोड यहाँ पे फेल हो गया तो पूरा का पूरा नेटवर्क बंद होगा ऐसा नहीं है। नए नोड को आसानी से इसमें भी ऐड किया जा सकता है। It is scalable network as there is no central server, hub, switch और router. Each node can act as a router. तो ये स्केलेबल है क्योंकि यहाँ पे सारे ही डिवाइस क्लाइंट और सर्वर के रूप में कार्य कर सकते हैं।
It provides high security and privacy, तो हाई सिक्योरिटी और प्राइवेसी भी होती है, तो ये इसके एडवांटेजेस हैं। डिसएडवांटेज की बात करोगे तो चूंकि ये सबसे ज्यादा कॉम्प्लेक्स नेटवर्क है, हर एक नोड एक दूसरे के साथ कनेक्टेड होते हैं, तो इसमें जो है ना बहुत सारे you know connections होते हैं जिसकी वजह से इसकी कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाती है। इसमें केबल जो रहती है उसकी मात्रा बहुत ज्यादा लगती है और ये ज्यादा पावर कंज्यूम करता है बिकॉज हर एक नोड जो है एक रूटर के रूप में या सर्वर के रूप में बिहेव करता है। और तीसरा, इंस्टॉलेशन और मेंटेनेंस इसका सबसे ज्यादा कठिन होता है और ये सबसे ज्यादा एक्सपेंसिव नेटवर्क होता है। ये कुछ पॉइंट्स को आप ध्यान रखेंगे। तो ये हुए different types of you know topologies. इसके बाद में अब हम बात करेंगे नेटवर्क डिवाइसेस का, फिर नेटवर्क के टाइप्स का। तो डिवाइसेस जैसे अभी हमने देखा हब स्विच के बारे में ज्यादा बात की, तो देखिए आप नेटवर्क बनाते हैं तो उसमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिवाइसेस का भी प्रयोग किया जाता है यू नो आपस में सब कंप्यूटर्स को या डिवाइसेस को कनेक्ट करने के लिए। तो आइए इन डिवाइसेस को भी समझते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे हब की। तो जब आप स्टार टोपोलॉजी बनाते हो ना तो वहां पर इस हब का प्रयोग करते हैं ज्यादातर, जहां पर सारे नोड्स को एक दूसरे के साथ हम कनेक्ट करते हैं। ये एक हार्डवेयर नेटवर्किंग डिवाइस है जो सारे ही नोड्स या मल्टीपल नोड्स को एक Computer network में कनेक्ट करता है। ये डाटा को सेंड और रिसीव कर सकता है सभी नोड्स के लिए। हब जो होता है प्राइमरली, देखिए इसका जो प्रमुख पॉइंट है वो है ये ब्रॉडकास्ट करता है। ब्रॉडकास्ट का मतलब ये है, आपके पास ये आप देख पा रहे होगे यहाँ पर ये हब लगा हुआ है। मैं इसको थोड़ा सा कलर चेंज कर लूं यहाँ से दो सेकेंड। अब मान लीजिए यहाँ सर कोई इस नोड ने यहाँ पे डेटा भेजा, तो ये हब ये नहीं देखेगा कि ये जो इंफॉर्मेशन आई है ये इस पर्टिकुलर नोड तक पहुंचा नहीं, वो नहीं सोचेगा ऐसा, वो इसको यहां भी भेज देगा, यहां भी भेज देगा, यहां भी भेज देगा। तो इसका मतलब ये एक ब्रॉडकास्टर का काम करता है, उसको इससे मतलब नहीं है कि कौन सी इंफॉर्मेशन किस नोड तक भेजनी है। जो भी इंफॉर्मेशन आपके हब तक आएगी उसको ये जितने भी नोड्स उससे कनेक्टेड है सब तक भेज देता है। और इसीलिए इसको डम्ब नेटवर्क डिवाइस भी बोलते हैं, क्योंकि ये फिल्टर करने का कार्य नहीं करता कि किस नोड पे कौन सा इंफॉर्मेशन भेजना है। और हब को पैसिव डिवाइस बोलते हैं क्योंकि इसमें किसी भी प्रकार का कोई सॉफ्टवेयर नहीं होता। तो इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा, इसे ब्रॉडकास्ट करने के लिए प्रयोग करते हैं, ये डम्ब नेटवर्क डिवाइस होता है और इसको आप पैसिव डिवाइस भी बोलते हैं। आगे बात समझ में। हब के बाद में अगला पॉइंट हमारे पास है जिसको हम लोग बोलते हैं क्या, हमारा स्विच। अब स्विच जो है ना, सबसे पहली बात तो ये कि इसको हम बोलते हैं क्या, इंटेलिजेंट हब। क्या बोलते हैं इसको, इंटेलिजेंट हब। अब इंटेलिजेंट हब क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये बीच में डिवाइस लगा है। अब हमने हब की जगह क्या डाल दिया, यहाँ पे स्विच डाला। तो ये जो स्विच है ना, इसके पास कोई भी इंफॉर्मेशन अगर आएगी तो ये डिसाइड कर सकता है कि इसको मुझे इस पर्टिकुलर नोड तक ही भेजना है, सबको नहीं भेजना है। तो it has capability या इसके पास अपना खुद का सॉफ्टवेयर होता है जो डिसाइड कर सकता है कौन सी इंफॉर्मेशन किस नोड तक पहुंचानी है, इसलिए इसको इंटेलिजेंट हब बोलते हैं। दूसरा, ये स्विच जो होता है ना, ये डेटा को डुप्लेक्स मोड में ट्रांसमिट करता है, मतलब एक तरफ भेज रहा होता है और दूसरी तरफ ये रिसीव भी कर रहा होता है। तो सेंड एंड रिसीव टुगेदर हो सकता है किसमें, स्विच में, इसलिए डुप्लेक्स होता है। और ये किसी स्पेसिफिक नोड तक कैसे किसी इंफॉर्मेशन को पहुंचाता है उसके लिए यूज करता है मैक एड्रेस। मैक का मतलब होता है मीडिया एक्सेस कंट्रोल, जो आईपी में आपको मैक एड्रेस को नहीं पढ़ना है, कंप्यूटर साइंस में मैक एड्रेस आपकी जानकारी आपको होनी चाहिए। क्योंकि आपके स्विच में खुद का अपना सॉफ्टवेयर होता है इसलिए इसको एक्टिव डिवाइस भी बोला जाता है। और शुरू में ही मैंने आपको बता दिया कि स्विच एक हार्डवेयर नेटवर्किंग डिवाइस है that connects multiple nodes, receive information from all nodes and send it only to the selected node. तो ये रिसीव कहीं से भी करके पर्टिकुलर नोड तक डेटा सॉरी इंफॉर्मेशन को भेज सकता है। तो ये पर्पज है आपके स्विच का। तीसरा है हमारा रूटर, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। रूटर क्या होता है, बेसिकली ऐसा नेटवर्किंग डिवाइस है जो मल्टीपल फिजिकल नेटवर्क को कनेक्ट करता है। यहां पे लिखा हुआ है फॉलो डिफरेंट प्रोटोकॉल, ये डिफरेंट प्रोटोकॉल नहीं होगा, इसको काट के आप लिखिए यहां पर ऐसे नेटवर्क को कनेक्ट करता है जो सेम प्रोटोकॉल्स को क्या करते हैं, फॉलो करते हैं। अब अगला जो पॉइंट है रूटर का, वो भी ध्यान रखिए कि router is responsible for receiving, analysing and moving incoming data packet to the another network. यहां पर एक वर्ड यूज कर रहा है एनालाइज। यहां पर ये जो वर्ड आप देख रहे हो ना एनालाइज, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए क्या होता है, ये एक पर्टिकुलर नेटवर्क है, बहुत सारे इसमें कनेक्शन है डेटा के। अब यहाँ पर ये जो पर्टिकुलर वर्ड है ना एनालाइज, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि जैसे मान लीजिए ये एक नेटवर्क है, इसमें बहुत सारे you know devices connected हैं। यहाँ पर एक दूसरा नेटवर्क है जिसमें अलग अलग नोड्स लगे हुए हैं। तो ये जो रूटर है ना, ये अलग अलग पाथ को एनालाइज कर सकता है कि कौन सा पार्ट शॉर्टेस्ट है इस पोजीशन तक, इस लोकेशन तक इंफॉर्मेशन को पहुंचाने के लिए। अगर कहीं पर देखता है कि नेटवर्क में you know problems हैं तो वो उसके रूट को चेंज भी कर सकता है, इसलिए यहाँ पर ये वर्ड यूज हो रहा है एनालाइज। तो रूटर क्या है, बेस्ट रूट को फाइंड करके फिर डेटा को क्या करता है, ट्रांसमिट करता है। और जो इंपॉर्टेंट बात मैंने आपसे की कि ये जो डिफरेंट नेटवर्क्स होते हैं जो सेम प्रोटोकॉल को फॉलो करते हैं उनको कनेक्ट भी कर सकते हैं। और यहां पर वही पॉइंट लिखा है कि ये रूटर इंश्योर करता है कि जो डेटा पैकेट्स हैं वो मोस्ट इफिशियंट पार्ट से डेटा को ट्रेवल करवाते हैं डेस्टिनेशन तक। मतलब अगर डेटा भेजना है तो बेस्ट पाथ कौन सा है उसके द्वारा ही वो उसको भेजता है। और रूटर जो होता है ना वो वाइड एरिया नेटवर्क इंटरनेट में जो है प्रयोग किया जाता है। अब गेटवे जो है ना ये भी एक इंपॉर्टेंट डिवाइस है। अब ये भी क्या करता है, डिफरेंट नेटवर्क को कनेक्ट करता है, लेकिन ये ऐसे नेटवर्क होते हैं जो डिफरेंट प्रोटोकॉल्स को फॉलो करते हैं।
Router connects different network with same protocol, gateway connects different network with different protocols. और गेटवे एक प्रकार का नोड होता है जिसे कि आपके नेटवर्क का एंट्रेंस पॉइंट बोला जाता है, जिससे कि बाकी सारे नेटवर्क क्या करते हैं, उस पर्टिकुलर नेटवर्क से क्या करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं। गेटवे जो है वो सॉफ्टवेयर भी हो सकता है, हार्डवेयर भी हो सकता है, या दोनों का कॉम्बिनेशन भी हो सकता है। और दूसरा गेटवे का एक प्रमुख जो पर्पज है ना, ये एक फायरवॉल का कार्य भी करता है, प्रॉक्सी सर्वर का काम भी करता है आपके Computer network के लिए। देखिए गेटवे के दो काम है, एक तो ये डिफरेंट नेटवर्क और डिफरेंट प्रोटोकॉल वालों को कनेक्ट करता है आपस में। दूसरा ये आपके you know मान लीजिए आपने गेटवे एज ए सॉफ्टवेयर अगर आपने कंप्यूटर में अपने कनेक्ट कर दिया, तो ये एक फायरवॉल का काम करता है, जो भी बाहरी इंफॉर्मेशन आती है उसकी पूरा चेक करता है, ऑथेंटिक है कि नहीं है, फिर उसको अंदर क्या करता है, भेजने का कार्य करता है। तो ये भी आपके गेटवे का प्रमुख you know उद्देश्य है। तो ये जो गेटवे है ना, ये रूटर के रूप में भी क्या करते हैं हम लोग इस्तेमाल करते हैं। तो ये बात हो गई हमारे गेटवे की। नाउ अगला जो डिवाइस है वो है रिपीटर। रिपीटर का मतलब है ये क्यों यूज होता है, अगर लॉन्ग डिस्टेंस में आपका डेटा ट्रेवल कर रहा है एक नोड से दूसरे नेटवर्क, तो अगर आपका बीच में कहीं पे सिग्नल की स्ट्रेंथ कम हो जाए तो वापस से उसकी स्ट्रेंथ को बढ़ाना है तो बीच में यहाँ पे रिपीटर लगा रहता है जो सिग्नल को वापस से रीजनरेट करके आगे बढ़ा देता है। तो इसका काम है सिग्नल की स्ट्रेंथ को बढ़ाना, ठीक है। जनरली लॉन्ग डिस्टेंस नेटवर्क में इसका इस्तेमाल किया जाता है ताकि डेटा लॉस मत हो या सिग्नल का लॉस मत हो। रिपीटर एक्चुअली क्या करता है, वीक सिग्नल को कॉपी करके रीजनरेट करके उसी का नया कॉपी भेज देता है। रिपीटर यूज होता है सिमिलर नेटवर्क को कनेक्ट करने के लिए, ये बात ध्यान रखिए, सेम नेटवर्क में ही ये काम कर रहा है, एक ही डिफरेंट नेटवर्क को आपस में कनेक्ट करने का काम नहीं करता, इस बात को ध्यान रखिएगा। रिपीटर्स जो होते हैं वो कॉस्ट इफेक्टिव होते हैं और इसमें कोई you know processing का चार्ज नहीं लगता है अलग से। आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करते हैं लोकल एरिया नेटवर्क की, that is types of network. ये तो हमने बात की नेटवर्किंग डिवाइसेस की। अब देखिए चार प्रकार के नेटवर्क टाइप्स हैं, एक होता है लैन, एक होता है वैन, एक होता है मैन और आजकल एक और जुड़ गया है पैन। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं लोकल एरिया नेटवर्क। एक ही छत के नीचे जब आप you know different computers को आपस में एक दूसरे के साथ कनेक्ट कर देते हैं, छत के नीचे का मतलब यहाँ पे लिखा हुआ है क्लोज प्रॉक्सिमिटी, एक सिंगल कैंपस में ही अगर आपने एक Computer network अगर आप स्टैब्लिश करते हैं तो उसको हम लोकल एरिया नेटवर्क के नाम से जानते हैं। इसके सबसे इंपॉर्टेंट बात है कैरेक्टरिस्टिक्स को आप ध्यान रखिए। जो पहला यहाँ पे पॉइंट है ना कि लैन का जो रेंज होता है वो एक से पांच किलोमीटर। दूसरा ये जनरली प्राइवेट होता है, एक सिंगल पर्सन के द्वारा ओन किया जाता है। स्पीड जो रहती है as compare to other network इसमें हाई होती है और इसे आसानी से इंस्टॉल और मेंटेन किया जा सकता है। ये कैरेक्टरिस्टिक्स है।
दूसरा है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। अब मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क क्या है, जैसे आप एक लोकल सिटी में डिफरेंट अगर आपके ऑफिसेस हैं, मतलब एक सिटी में या आप बोल सकते हैं एक कस्बे में अलग-अलग लोकेशन पे अगर आप Computer network स्टैब्लिश करते हैं तो उसे मैन का नाम दिया जाता है। अर्लियर डेज में मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क का मतलब होता था जब मेट्रो सिटीज में different you know computer network एक ही ऑर्गेनाइजेशन के लिए स्टैब्लिश किए जाते थे। बट नाउ डेज तो हर जगह ही, चूंकि Computer network हर एक जगह बनता है, चाहे वो कि छोटी छोटा शहर हो, कोई कस्बा हो, तो उसे हम मैन बोल सकते हैं। इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स को देखते हैं। 5 से 50 किलोमीटर इसकी रेंज है। जनरली ये you know basically group of people, consortium of people या ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा चलाया जाता है। जैसे म्यूनिसिपल ऑफिस है, पुलिस स्टेशन है, तो ये मान लीजिए एक ही शहर में अलग-अलग पुलिस स्टेशन हैं, वहां पे अगर Computer network बना तो वो किस में आ जाएगा, आपका मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। इसकी भी स्पीड अच्छी खासी रहती है एज कंपेयर टू लैन, लेकिन इसकी स्पीड कम होती है। और ये जनरली क्या होते हैं, पब्लिक होते हैं, ठीक है। ये प्राइवेट भी हो सकते हैं, इसका मतलब ऐसा नहीं है कि केवल पब्लिक ही होंगे। ये कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स मैन के हैं। फिर बात आती है वाइड एरिया नेटवर्क। तो वाइड एरिया नेटवर्क तो जानते ही हैं, across different cities, different states, different countries, या बोला जाए डिफरेंट जियोग्राफिक लोकेशंस पे अलग-अलग कंप्यूटर जब एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हो जाते हैं तो वो वाइड एरिया नेटवर्क कहलाता है। सबसे बड़ा वाइड एरिया नेटवर्क क्या है आपका, Internet. कौन है सबसे बड़ा WAN, that is your internet, ठीक है। कैरेक्टरिस्टिक्स को देखिए, लॉन्ग डिस्टेंस कवर करता है तो इसमें कोई रेंज नहीं है, 50 किलोमीटर से ज्यादा हुआ मतलब वाइड एरिया नेटवर्क हो गया। जनरली ये नेशनल या मल्टीनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा रन किया जाता है। जैसे आप एसबीआई की बात करिए, नेशनल बैंक्स की, रेलवेज की बात करिए, Internet, ये सब इसके एग्जाम्पल्स में आएंगे। और ऑब्वियसली ये इतना बड़ा नेटवर्क है तो लैन और मैन के कंपैरिजन में इसकी स्पीड कम होती है। ज्यादातर वाइड एरिया नेटवर्क क्या होता है, वो पब्लिक नेटवर्क के रूप में माना जाता है या जाना जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पर्सनल एरिया नेटवर्क। हम बात करेंगे किसकी, पर्सनल एरिया नेटवर्क की। पर्सनल एरिया नेटवर्क जो है, it is collection of various interconnected devices such as computer, mobile devices, fax machine and printer available closely to an user. अब आजकल क्या है, देखिए आप अपने घर पे रहते हैं तो आपके पास अपना खुद का मोबाइल है, कंप्यूटर घर में लगा रहता है, डेस्कटॉप, साथ में लैपटॉप भी है, प्रिंटर भी है, आपका हेडसेट भी आजकल वाईफाई आ गया। आपने क्या किया, इन सबको आपस में एक दूसरे के साथ कनेक्ट कर दिया, तो ये भी तो एक प्रकार का Computer network बन गया। तो ऐसे नेटवर्क को बोलते हैं PAN, that is personal area network. क्या बोलते हैं इसको, पर्सनल एरिया नेटवर्क। और ज्यादातर इसको बनाने के लिए जो है ना, वो हम वाईफाई का प्रयोग करते हैं। वायरलेस नेटवर्क के रूप में पैन को जाना जाता है, ठीक है। इसके कैरेक्टरिस्टिक्स देख लो, जैसे मैंने आपको बोला वाईफाई कनेक्शन है, पर्सनल होता है, ये हमेशा इंडिविजुअल के द्वारा ऑपरेट होता है। 10 से 30 मीटर इसकी मैक्सिमम रेंज है, इसको आप 50 मीटर तक में भी कर सकते हैं, किलोमीटर में ये नहीं जाएगा। और ये प्राइवेट होता है, जैसे अभी आपसे बात की। तो ये ओवरऑल बात हो गई हमारे Computer network की। अब हम बात करते हैं Internet and web की। अच्छा, आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होगे, अब Internet and web में अगेन जो हमारा CBSE द्वारा सजेस्टेड सिलेबस है, मैं एक बार स्क्रीन पे उसको दिखा दूं आपको। ये रहा हमारा, देखिए Computer network अभी जैसे मैंने आपको पहले भी बोला कि एक तो है हमारा Computer network का फंडामेंटल, जिसको अभी हमने देख लिया। अब हम चालू कर रहे हैं IP में जो अलग से आप में एडेड है Introduction to Internet. ये पूरा जो सिलेबस जो पहले भी मैं आपको बता चुका हूं, वेबसाइट, वेब ब्राउजर एंड उसके जितने भी सब टॉपिक्स हैं। फिर एक एक करके इन सारे टॉपिक्स को हम डिस्कस करना भी शुरू कर देते हैं। तो सबसे पहले अब हम बात करते हैं what is internet. So internet basically आप जानते ही हैं Computer network है, वाइड एरिया नेटवर्क होता है। इसको हम देखिए, आपने यहाँ पे लिखा हुआ है इंटरकनेक्टेड नेटवर्क, मतलब इंटरनेट को एक तरीके से आप एक्सपेंड कर सकते हो और ये बोल सकते हो कि it is basically what internet interconnected network. Now अगर आप इसको डिफाइन करने की बात करोगे तो सबसे पहले तो सामान्य बात में आप वाइड एरिया नेटवर्क इसको बोल सकते हो। दूसरा जो Computer network की डेफिनेशन आपने शुरू में देखी थी, जहां पर हम किसी भी type of you know device को जब एक दूसरे के साथ कनेक्ट कर देते हैं for the communication, to establish the communication, तो वो एक Computer network कहलाता है। उसी तरह से इंटरनेट को अगर आपको डिफाइन करना है तो we can say it is what independent global network system, जहां पे countless computer and other electronic devices जो कि अलग-अलग फैले हुए हैं, स्कैटर्ड अराउंड द ग्लोब, मतलब अक्रॉस द ग्लोब अलग-अलग जगहों पे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस जो कि फैले हुए हैं इंक्लूडिंग कंप्यूटर सिस्टम, वो आपस में एक दूसरे के साथ कनेक्टेड होते हैं, चाहे तो वायर के थ्रू या वायरलेसली। ऑब्वियसली जब आप अक्रॉस द ग्लोब करोगे तो वहां पे वायर तो आप ले नहीं सकते, लेकिन भाई किसी कैंपस में मान लीजिए लोकल एरिया नेटवर्क बना है, लेकिन थ्रू इंटरनेट आप उससे अमेरिका से कनेक्टेड हो गए तो वहां पे वो वायरलेस भी है। इसलिए वायरलेसली और वायरली हम दोनों की बात कर रहे हैं यहाँ पे। और इसके लिए बहुत सारे डिफरेंट डिवाइसेस लगते हैं। देखिए इंटरनेट को पूरा स्थापित करने के लिए सिर्फ कंप्यूटर सिस्टम से तो काम नहीं होगा, उसके लिए आपको एक पूरा इकोसिस्टम रेडी करना पड़ेगा कम्युनिकेशन के लिए, जिसमें कि आप सैटेलाइट भी यूज करते हैं, राउटर्स भी यूज करते हैं, ऑब्वियसली वायर्स भी होती हैं, मॉडम्स भी होते हैं, और इस तरह के तमाम नेटवर्क डिवाइसेस का प्रयोग किया जाता है। तो ये इंटरनेट की डेफिनेशन है जिसको मैंने अपने हिसाब से यहाँ पे लिख दिया है डिटेल में। बात आती है कि इंटरनेट के एप्लीकेशंस क्या हैं। देखिए साधारण शब्दों में आप बोलते हैं इंटरनेट के एप्लीकेशन या यूजेस, तो आप उसमें गिना देते हो ई शॉपिंग क्या है, ई लर्निंग जो होता है या ऑनलाइन एजुकेशन जिसको बोलते हैं, ऑनलाइन टिकट बुकिंग करते हैं, इंटरटेनमेंट, ये सब तमाम चीज़ें you know आप इंटरनेट के प्रयोग में ला सकते हो। लेकिन आइडियली जब आप इंटरनेट के एप्लीकेशन की बात करते हो तो बेसिकली चार हैं। एक तो डब्ल्यू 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 जहां पे पूरा वेबसाइट और वेब पेजेस का हिसाब किताब होता है। दूसरा है ईमेल, जहां पे मेलिंग का ये सर्विस होता है। तीसरा है चैट, जहां पर आप एक दूसरे के साथ you know text chats कर सकते हैं, वीडियो चैट्स भी आजकल कर सकते हैं। और चौथा जो है that is voice over internet protocol, that is VoIP, जिसका हर जगह बोलबाला है। चाहे आप किसी भी एप्लीकेशन को इस्तेमाल कर लो, जैसे व्हाट्सएप की बात कर लीजिए तो उसको समझ लीजिए व्हाट्सएप की बात की मतलब वहां पे वॉइप की बात हो रही है। तो ये कुछ फोर डिफरेंट एप्लीकेशंस हैं आपके इंटरनेट के, इन्हीं को हमको डिटेल में अब थोड़ा सा समझना है। सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे किसकी, वर्ल्ड वाइड वेब की। Now world wide web popularly called web is information sharing service of the internet which was developed by the Tim Berners-Lee in 1989 to give user access to wide range of documents that are connected to each other by hyperlink and written in HTML. अब ये जो डेफिनेशन यहाँ पे लिखी हुई है, सीधे सीधे आप समझिए, वर्ल्ड वाइड वेब को इन शॉर्ट इसका जो शॉर्ट फॉर्म है डब्ल्यू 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 होता है, इसको हम वेब भी बोलते हैं। और ये बेसिकली एच टी एम एल डॉक्यूमेंट्स को आपके साथ क्या करता है, शेयर करता है। मैंने बोला एच टी एम एल डॉक्यूमेंट को। एच टी एम एल डॉक्यूमेंट कहाँ ओपन होता है? वेब ब्राउजर में ओपन होता है। अब वेब ब्राउजर में क्या ओपन होता है? आप बोलते हैं वेब पेज ओपन होता है या किसी वेबसाइट को खोलते हैं। तो कोई भी वेबसाइट या वेब पेज जो आप ओपन कर रहे हो, एक्चुअली तो वो एच टी एम एल डॉक्यूमेंट ही है, क्योंकि वेब ब्राउजर किसी भी लैंग्वेज में वेब पेज बना हो, वेब एप्लीकेशन बना हो, अल्टीमेटली आपके वेब ब्राउजर के थ्रू जब वो कंप्यूटर में डिस्प्ले होता है ना, तो वो रेंडर होता है किसमें, एच टी एम एल के फॉर्म में। इसलिए डब्ल्यू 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 जो एक सर्विस है इंटरनेट की, एक एप्लीकेशन है इंटरनेट का, उसमें एच टी एम एल के फॉर्म में जितने भी डॉक्यूमेंट्स आपकी स्क्रीन तक आ रहे हैं, जिसके लिए आप वेब ब्राउजर का प्रयोग करते हैं, वो सब एक्चुअली एच टी एम एल डॉक्यूमेंट्स होते हैं। इसलिए हमने यहाँ पे बात की इसकी। नाउ इसको बनाया या डेवलप किसने किया था, तो हमने देखा 1989 में टिम बर्नर ली ने इसको डेवलप किया था। किसको डेवलप किया था? एच टी एम एल को एक्चुअली उसने डेवलप किया था, जिसकी बेसिस पे फिर ये एप्लीकेशन मार्केट में आई। नाउ जो डब्ल्यू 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 है, the content of H T M L document. अच्छा, यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि ये जितने भी एच टी एम एल डॉक्यूमेंट्स हैं, ये आपस में एक दूसरे के साथ क्या हो सकते हैं, लिंक हो सकते हैं। आप गूगल जाते हैं, सर्च इंजन में जाके जब आप कोई कीवर्ड लिखते हो, बहुत सारी वेबसाइट्स के लिंक आ जाते हैं, हाथ ऐसे दिखता है, क्लिक करते हो, उसको खोल के कहीं और चले जाते हो। तो ये क्या हुआ, इसको हम लोग हाइपर लिंकिंग ही बोलते हैं ना। तो ये बात हुई कि जितने भी you know H T M L documents हैं वो एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हो सकते हैं, इंटरलिंक्ड हो सकते हैं, इसको हम हाइपरलिंक भी बोलते हैं। अगली बात, जो एच टी एम एल का कंटेंट होता है, इसमें टेक्स्ट भी हो सकता है, ग्राफिक्स, ऑडियो, वीडियो, कुछ भी हो सकता है।
और इससे भी बड़ी बात यह है कि जो HTML document होते हैं उसको आप एक्सेस कैसे करते हो। अब आप यहाँ पे देख रहे होगे सबसे राइट टॉप राइट कॉर्नर में आप देख रहे होंगे यहाँ पे लिखा हुआ है W W W dot techtipnow dot in. ये बेसिकली एक वेबसाइट का एड्रेस है जिसको कि हम यूआरएल भी बोलते हैं। तो एक्चुअली आप इस यूआरएल की मदद से जो यहाँ पर आप देख रहे हो इसके या इस HTML document जो कि techtipnow के नाम से है उसको ओपन करते हैं और उससे रिलेटेड उसमें सारी इंफॉर्मेशन आपको मिलती है। अब यहाँ पर लिखा हुआ है notes, question paper, worksheet, you know, practical, e book. अगर ये सब चीज आपको चाहिए आप इस HTML document को खोलिए जिसका कि एड्रेस है W W W dot techtipnow dot in. और ये जो और ये जो वेबसाइट है ये बेसिकली एक यूआरएल कहलाती है जिसका फुल फॉर्म होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। आगे चल के यूआरएल को डिस्कस करते हैं। नाउ HTML document को अगर आपको ओपन करना है तो आपको किसकी जरूरत पड़ती है? वेब ब्राउजर की जरूरत पड़ती है। और जो प्रोटोकॉल मेनली आपके इस डब्ल्यू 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 में इन्वॉल्व होता है that is basically your HTTP। Now आजकल एक चला हुआ है क्या, HTTPS, जिसको बोलते हैं हाइपरटेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल सिक्योर या secure hypertext transfer protocol. But इस प्रोटोकॉल को याद रखिए जो एसोसिएटेड है किसके लिए, वर्ल्ड वाइड वेब के लिए। प्रोटोकॉल इन शॉर्ट बता दूं, सेट ऑफ रूल्स होते हैं जो कम्युनिकेशन या डेटा ट्रांसफर करने में या डेटा रिसीव करने में या डेटा ट्रांजैक्शन में over the computer network you know आपकी मदद करते हैं। तो ये सेट ऑफ रूल्स हैं जिसकी हेल्प से डेटा एक्चुअली एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे ट्रैवल करता है। वर्ल्ड वाइड वेब जो है, इस जो एप्लीकेशन है वहां पर इस HTTP की हेल्प से ही डेटा आपके वेब सर्वर से आपके वेब क्लाइंट अर्थात आप तक पहुंचता है। इस बात को आप समझिए। अब ये तो बात हो गई वर्ल्ड वाइड वेब की। सवाल ये पैदा होता है कि इंटरनेट और डब्ल्यू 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 में क्या अंतर है। तो इंटरनेट एक बेसिकली तो अम्ब्रेला है जिसका एक पार्ट डब्ल्यू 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 है। इंटरनेट एक लार्जर you know aspect में बोलते हैं Computer network होता है जिसका एक एप्लीकेशन क्या होता है आपका W W W. Internet primarily hardware based है, जबकि डब्ल्यू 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 जो होता है वो प्राइमरली सॉफ्टवेयर बेस्ड होता है। इंटरनेट बेसिकली जैसे मैंने बोला एक नेटवर्किंग इंफ्रास्ट्रक्चर को रिप्रेजेंट करता है, जबकि आपका ये जो वेब है ये basically collection of HTML documents या information that can be access through internet को रिप्रेजेंट करता है। इंटरनेट में मेनली you know communication के लिए टीसीपी आईपी इस्तेमाल होता है, जबकि डब्ल्यू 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 में HTTPS का प्रयोग किया जाता है। ध्यान रखेंगे, ये डिफरेंस को आप याद रखिएगा। अब चूंकि हम डब्ल्यू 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 की बात कर रहे हैं, वैसे तो मैंने आपको बता ही दिया, तो आप ये समझिए कि वेबसाइट क्या है। तो बेसिकली जो भी HTML document आप देख रहे हो, है ना, अब ये जो HTML document है, डॉक्यूमेंट का मतलब क्या है, इसमें बहुत सारे क्या हो सकते हैं? पेजेस हो सकते हैं। इन पेजेस को आप क्या बोलोगे? HTML pages. इन्हीं HTML pages का जो कलेक्शन है उसको हम क्या बोलते हैं? वेबसाइट। आप इस यहाँ पर इस डायग्राम को देखिए और समझिए, ये कई पेजेस हैं जो एक दूसरे के साथ इंटरलिंक्ड हैं और इस तरह के जो पेजेस होते हैं इनका जो कलेक्शन होता है उसको हम वेबसाइट बोलते हैं। यहाँ पर ये जितने भी पेजेस आप देख रहे हैं इनको हम क्या बोलते हैं? वेब पेज बोलते हैं। वेब पेज इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये ब्राउजर का इस्तेमाल करके आप ओपन करते हो और इनका डेवलपमेंट एक्चुअली किसमें किया जाता है? HTML language में। That's why they are called what? Web pages, and the collection of web pages are actually known as what? Website. And all these web pages can be interlinked with each other. So the basic difference between a normal page which you make or create in MS Word is that it those pages cannot be interlinked. When you open MS Word, you just scroll all the pages which are there in sequence, right? जबकि वेबसाइट के केस में, वेब पेजेस के केस में there is not you know particular sequence of all the pages which are there in inside the website you put, right? तो वो सारे you know web pages एक दूसरे के साथ इंटरलिंक्ड होते हैं। That's the point. सो ये तो बात हो गई हमारे वेबसाइट की। और वेबसाइट के अंदर के कंटेंट को देखोगे तो वेब पेज मैंने आपको बता ही दिया। अच्छा, जब आप किसी वेबसाइट को ओपन करते हो तो जो पहला पेज ओपन होता है उसको हम होम पेज बोलते हैं। ये जितने भी पेजेस होते हैं जो एक दूसरे के साथ किसी लिंक से कनेक्टेड होते हैं उस लिंक को हम हाइपर लिंक बोलते हैं, याद रखिएगा। हाइपर टेक्स्ट क्या है? जैसे आपको लिखा रहता है go to X Y Z, underline बना रहता है जिसमें आप माउस को लेके जाते हो तो ऐसा हाथ आ जाता है, क्लिक करते हो तो आप चले जाते हो। तो ये go to X Y Z जो एड्रेस है, जो हाइपर लिंक का एड्रेस है, उसको हम हाइपर टेक्स्ट बोलते हैं। वेब एड्रेस आगे चल के बता ही रहा हूँ, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, इसको अलग से हम पढ़ते हैं। कंटेंट का मतलब जो वेबसाइट के अंदर जितनी भी इंफॉर्मेशन मिलती है, चाहे वो ऑडियो हो, चाहे वो वीडियो हो, चाहे वो टेक्स्ट हो, चाहे वो इमेज हो, उन सब का कलेक्शन से मिलकर आपका कंटेंट बनता है। डिजाइन का मतलब स्ट्रक्चर ऑफ द पेज कि कहाँ पे कौन सी इमेज है, कहाँ पे टेक्स्ट है, टॉप में हेडर कैसा दिख रहा है, मेन्यू कैसा दिख रहा है, नीचे फूटर कैसा दिख रहा है, तो वो पूरा डिजाइन का पार्ट हो जाता है किसके, आपकी वेबसाइट का। वेब पेज आपको मैंने बताया कि HTML में लिखा जाता है वेब पेज। ये बेसिकली एक पेज होता है जो किसी HTML document का पार्ट होता है and it is available on the W W W. आपने HTML से एक वेब पेज रेडी किया, उसको आपने वेब सर्वर में लाइव कर दिया, तो मतलब वो कहाँ पे पार्ट हो गया, कहाँ पे अवेलेबल हो गया, डब्ल्यू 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 में, जिसको वेब सर्वर में एक फोल्डर होता है जहां पे इसको रखते हैं, जिसके थ्रू फिर अक्रॉस दी वर्ल्ड कोई भी उसको, उस वेब पेज को ओपन कर सकता है। और इसे कहाँ देखा जाता है, हमेशा आपके ब्राउजर में देखा जाता है। Content of web page can be of any type, चाहे वो टेक्स्ट हो, ग्राफिक्स हो, ऑडियो हो, वीडियो, जिसके बारे में मैं पहले चर्चा कर चुका हूं।
वेब पेजेस एक दूसरे के साथ हाइपरलिंक के द्वारा इंटरकनेक्ट भी हो सकते हैं। तो इन बातों को आप वेब पेज के संदर्भ में याद रखिएगा। होम पेज मैंने आपको बताया, home page is basically a web page of a website that appear first of all when a user opens that website. अब आप ये आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है W W W dot techtipnow dot in. आप जैसे इस वेब, जब इस वेबसाइट को ओपन करेंगे तो इसका जो पहला पेज आएगा उसको हम क्या बोलते हैं, होम पेज बोलते हैं। ऑल राइट, तो ये वेब ब्राउजर मैंने ओपन किया। अब मान लो मैंने अपनी वेबसाइट ओपन की techtipnow डॉट इन को, आपके स्क्रीन में ये वेबसाइट आएगी, देखिए। तो ये जो पहला पेज खुला इसको हम क्या बोलते हैं, इसको ही हम बोलते हैं होम पेज। अब यहाँ पर आप कहीं पे किसी लिंक में जाइए, जैसे यहाँ पर आप मूव किए माउस को, ये ब्लू कलर का जो दिख रहा है ये क्या है, लिंक। और ये जो इंफॉर्मेटिक्स प्रैक्टिसेस क्लास 11 लिखा हुआ है ये क्या हो गया, हाइपर टेक्स्ट। आपने जैसे ही इसको क्लिक किया आपकी स्क्रीन में दूसरा एक वेब पेज ओपन हो जाएगा जहां पे फर्दर आपको डिफरेंट लिंक्स मिल रहे हैं, जैसे ये क्लास 11 का वेब पेज है। आई गेस आपको समझ में आ गया होगा। अच्छा, इस वेब पेज का जो एड्रेस आप देख रहे होंगे यहाँ पर, ये जो मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किया है techtipnow dot in NCERT Textbook Solution IP class 11, ये एक कंप्लीट यूआरएल को रिप्रेजेंट करता है। और आप नोटिस करेंगे यहाँ पर ये एच टी टी पी एस लिखा हुआ है जो कि प्रोटोकॉल है जो डब्ल्यू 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 में इस्तेमाल किया जाता है। तो ये तो बात हो गई हमारे ये जो बेसिक चीजें अभी मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा था, तो ये क्लियर हो गया होगा होम पेज भी। अच्छा, होम पेज जो है आपको पूरे वेबसाइट में किसी भी वेब पेज में जाने की इजाजत देता है, वहां पर आपको सारे लिंक मिलते हैं। अच्छा, होम पेज जो होता है किसी भी वेबसाइट के लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि ये प्रमुख मुखौटा है। अगर ये सही नहीं रहेगा तो कोई भी आपकी वेबसाइट में विजिट नहीं करेगा, तो फिर कोई फायदा ही नहीं होगा। इसलिए होम पेज की डिजाइन सबसे ज्यादा मायने रखती है जब आप डेवलपमेंट की बात करते हैं। बात आती है टाइप्स ऑफ वेब पेजेस की, तो जो भी वेब पेज आप देख रहे हो, होम पेज तो पहला पेज होता है, लेकिन दो प्रकार के वेब पेजेस होते हैं, एक स्टैटिक वेब पेज, दूसरा होता है डायनेमिक वेब पेज। स्टैटिक का मतलब फिक्स, डायनेमिक का मतलब वेरिएंट या वेरिएबल, अर्थात द वेब पेज विच जिसका कि content is fixed and remain same for all the user every time it is viewed. अब एक वेबसाइट है जो एडवर्टीजमेंट के लिए बनाई गई है, किसी कंपनी ने अपने जानकारी के लिए लोगों तक पहुंचने के लिए कि जैसे मेरी एक इंजीनियरिंग की फर्म है तो मैंने एक वेबसाइट बना दी W W W dot X Y Z engineering dot com. कोई भी उसको दुनिया के किसी भी कोने से खोलेगा, सेम इंफॉर्मेशन ही डिस्प्ले होगी, साल भर भी उसमें वही इंफॉर्मेशन डिस्प्ले होती। कभी ऐसा चांस हुआ साल में एक आध बार की एक आध कोई लाइन चेंज हो गई या कोई पैराग्राफ ऐड हो गया, तो ये बेसिकली क्या है, आपका स्टैटिक वेब पेज होता है। डायनेमिक वेब पेज इसके जस्ट अपोजिट है। आप अमेजॉन की वेबसाइट में जाइए या इंडियन रेलवे की वेबसाइट में जाइए, वहां पे जो भी कंटेंट आ रहा है वो जरूरी नहीं कि आप एंड पे डिस्प्ले हो रही होगी इंफॉर्मेशन उस रेलवे की, जरूरी नहीं कि वो अक्रॉस दी कंट्री बाकी यूजर के सामने भी डिस्प्ले हो रही होगी। हो सकता है दूसरे यूजर के पास कुछ और इंफॉर्मेशन आई।
तो यहाँ पर क्या होता है, इस तरह के जो वेब पेजेस होते हैं जिसमें डेटा डायनेमिकली चेंज होता है, डिफरेंट इंफॉर्मेशन डिफरेंट यूजर्स तक you know display होती है और फ्रिक्वेंटली जो डेटा है उस पर्टिकुलर वेबसाइट का चेंज होते रहता है। ऐसी वेबसाइट्स को हम लोग बोलते हैं डायनेमिक वेब पेज। इस बात को ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर वर्किंग दिया हुआ है स्टैटिक और डायनेमिक वेब पेज का। देखिए, आप किसी भी नेटवर्क की बात करिए, आप इंटरनेट में वेब पेज भी ओपन कर रहे हो तो वो किसी सर्वर से ही आ रहा होगा। तो ये मान लीजिए आपका ब्राउजर है, ये आपका सर्वर है, दोनों जगह वेब ब्राउजर है। बेसिकली ये आप मान लीजिए क्लाइंट है, ये आपका सर्वर है। आपने यहाँ से किसी वेबसाइट की रिक्वेस्ट भेजी, वो S T F, H T T P के फॉर्म में आपकी रिक्वेस्ट जाती है सर्वर तक। सर्वर उसको क्या करेगा, लोकेट करेगा उस एड्रेस को, उसका जो इंफॉर्मेशन है वापस एज ए रिस्पॉन्स आपके एंड तक पहुंचा देता है। इसमें कहीं कोई ऐसा डायरेक्ट बीच वाला काम नहीं है कि कहीं डेटा कहीं और से आ रहा है। इसको बोलते हैं, जब आप रिक्वेस्ट करते हैं तो एच टी टी पी रिक्वेस्ट, और जब रिस्पॉन्स आता है उसको बोलते हैं एच टी टी पी रिस्पॉन्स। आप जो बैठ के उस वेब पेज को ओपन कर रहे होते हैं अपने वेब ब्राउजर में, तो आपको हम क्लाइंट बोलते हैं। आपका जो वेब ब्राउजर है इसे हम वेब क्लाइंट भी बोल सकते हैं, इसको ध्यान रखिएगा। जैसे यहाँ पर जो आपको सर्विस प्रोवाइड कर रहा है, जो आपको उस वेब पेज को ओपन करवा रहा है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, वेब सर्वर बोलते हैं। इस बात को ध्यान रखिएगा। अब स्टैटिक के बाद में जब डायनेमिक वेब पेज की वर्किंग बताते हैं तो इसमें एक स्टेप एक्स्ट्रा आ जाता है। क्या आपने अपने एंड से एक रिक्वेस्ट भेजी, ये जो रिक्वेस्ट है उससे रिलेटेड जो भी प्रोग्राम है वो एग्जीक्यूट होगा। जब वो प्रोग्राम एग्जीक्यूट होगा तो उसकी बेसिस पे जो रिस्पॉन्स आएगा, क्योंकि जब आप रिक्वेस्ट कर रहे हो डायनेमिक वेब पेज में तो आपके एंड पे आपकी रिक्वेस्ट अलग जाएगी, दूसरे यूजर की रिक्वेस्ट जो है वो अलग तरीके से जाएगी। जैसे अमेज़न को आपने ओपन किया, आपने रिक्वेस्ट डाली शू की, तो आपका जो अमेज़न का प्रोग्राम है वो शू का डेटा सर्च करेगा, उसको एग्जीक्यूट करके उसका रिस्पॉन्स तैयार करेगा, फिर वो वापस आपकी स्क्रीन पे क्या आएगा, रिटर्न होगा। तो चार स्टेप में इसमें काम हो रहा है। पहले आपने रिक्वेस्ट दिया, उससे रिलेटेड प्रोग्राम एग्जीक्यूट होगा, मतलब पहले उसका रिक्वेस्ट जाएगी उस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने की, प्रोग्राम एग्जीक्यूट करके रिजल्ट तैयार करेगा और वो रिस्पॉन्स के रूप में आपकी स्क्रीन तक पहुंचता है। ये वर्किंग हो गई डायनेमिक वेब पेज की। डिफरेंस की जहां तक बात करें, मैंने ऑलरेडी बता दिया, इसका डाटा फिक्स होता है, इसका डेटा डायनेमिक होता है। सेम कंटेंट सभी यूजर के लिए डिस्प्ले होता है स्टैटिक वेब पेज में, डायनेमिक में डिफरेंट कंटेंट डिफरेंट यूजर्स के लिए। Static web page generally HTML और सीएसएस के द्वारा इसका निर्माण हो जाता है। डायनेमिक वेब पेज में you know programming भी हमको लगती है, तो PHP, Java, ASP.NET, Python, इन सब के द्वारा इसको तैयार किया जाता है। ये अपडेटेड बहुत रेयरली होता है स्टैटिक वेब पेज, क्योंकि इसका डेटा फिक्स होता है, जबकि डायनेमिक वेब पेज जो है वो फ्रिक्वेंटली चेंज होता है। स्टैटिक वेब पेज जो होता है, चूंकि इसका कंटेंट फिक्स है, इसमें डेटा बहुत ही कम होता है, इसलिए इसका एग्जीक्यूशन टाइम बहुत फास्ट होता है, जल्दी वेब पेज लोड होता है आपके एंड पे।
जबकि डायनेमिक वेब पेज जो होता है इसका डेटा चूंकि प्रोसेस होके प्रोग्राम की बेसिस पे रिजल्ट मिलता है, इसलिए इसमें टाइम ज्यादा लगता है, डिलीवरी टाइम इसका ज्यादा रहता है, अपलोडिंग टाइम भी इसका ज्यादा रहता है। So these are the differences. बात आती है, थोड़ी देर पहले हमने देखा कि भैया यूआरएल क्या है। आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे यूआरएल। यूआरएल का मतलब वेबसाइट का एड्रेस साधारण शब्दों में। अब ये जो एड्रेस होता है इसमें तीन कंपोनेंट्स होते हैं, protocol, name of the address of the server और लोकेशन ऑफ द फाइल। जैसे आप देखो ये हो गया मेरा प्रोटोकॉल एच टी टी पी एस, फिर दूसरा होता है नेम और एड्रेस जिसको कि डोमेन नेम भी बोलते हैं, इसको ध्यान रखिएगा। ये W W W dot techtipnow dot in जो है डोमेन नेम भी है, तो ये जो नेम यहाँ पे लिखा हुआ है second part, that is basically what your domain name. और एग्जैक्टली किसी लोकेशन पे किसी वेब पेज को ओपन करना है तो उसको हम बोलते हैं फाइल लोकेशन। तो अगर आप W W W dot techtipnow dot in को भी ओपन कर रहे हो ना, तो ये भी एक यूआरएल है। और अगर किसी फाइल के साथ एग्जैक्टली उसका एड्रेस दे दे रहे हो जिसको कि एब्सोल्यूट यूआरएल बोलते हैं, तो वो भी एक यूआरएल ही होता है जो आपकी स्क्रीन पे आपको देख पा रहे होंगे। ठीक है, now absolute and relative URL की जब आप बात करते हो तो एब्सोल्यूट यूआरएल बेसिकली तो टाइप ऑफ यूआरएल हो गया। एब्सोल्यूट यूआरएल जो होता है it basically contains complete address of a particular web page. अब वो स्टार्ट होगा एचटीटीपी से, जब आप देख पा रहे होगे एचटीटीपी पूरा वेबसाइट का एड्रेस, फिर एग्जैक्टली उस फाइल का लोकेशन। लेकिन जब आप रिलेटिव यूआरएल की बात करते हैं तो it does not contain complete address but contain the file path excluding the domain name. यहाँ पे डोमेन नेम रहता है, आप डायरेक्ट लिख दो download slash index dot H T M L, तो ये बेसिकली क्या हो जाता है यूआरएल, मतलब रिलेटिव यूआरएल हम इसको बोलते हैं। और it assume that the link you add in on the same site and is part of root domain. ये एजम्पशन रहता है कि ऑलरेडी आप उस वेबसाइट में हैं और आपने क्या कर दिया, मतलब उस रूट डोमेन में है और आपने इसको ऐड कर दिया। So this what your relative URL. हालांकि ये हो सकता है आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग आपके काम का ना हो, बट फिर भी ध्यान रखेंगे। Now the next point is what your web server. अभी हमने पूरा वेबसाइट, वेब पेज सारी चीजें देख ली। वेब सर्वर क्या है, हमने ऑलरेडी आपको बताया कि आप अपने कंप्यूटर में काम कर रहे हैं यहाँ पर बैठ के। आप जब किसी वेबसाइट को ओपन करते हैं तो वो कहीं से आ रहा होगा, तो आपने यहाँ से जब किसी वेबसाइट को ओपन किया एक्स वाई जेड को, आपने रिक्वेस्ट डाली, वो कहाँ जाती है आपके वेब सर्वर में, जहां पर आपका एच टी एम एल डॉक्यूमेंट क्या रहता है, स्टोर होता है। और अक्रॉस दी वर्ल्ड जहां पे भी उसकी रिक्वेस्ट जाती है उस पर्टिकुलर वेब पेज की, उसको ये सर्विस प्रोवाइड करने का काम करता है। तो बेसिकली वेब सर्वर में हार्डवेयर सॉफ्टवेयर दोनों होते हैं जो कि एच टी एम एल डॉक्यूमेंट को कंटेन करते हैं और वो डब्ल्यू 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 की जो रिक्वेस्ट होती है उसको प्रोसेस करके उसका रिस्पॉन्स देते हैं। ये ध्यान रखिए। तो web server is a computer use to store and respond to a web related request. It handle H T T P request and deliver what your web pages. इस बात को ध्यान रखिए। नाउ ये जो वेब सर्वर होते हैं they are used for web hosting और होस्टिंग फॉर द वेबसाइट और वेब एप्लीकेशन। होस्टिंग का मतलब यही हुआ कि भाई जैसे आपने अपनी कोई वेबसाइट बनाई, आपने अपने कंप्यूटर में बना दिया, अब उसको लाइव करना तो क्या करोगे? तो बहुत सारी web hosting you know services होती हैं, कंपनीज होती हैं जो आपको वेब होस्ट करने के लिए बोलती हैं। और वेब होस्टिंग करने के लिए किसकी जरूरत पड़ती है? आपको वेब सर्वर की जरूरत पड़ती है, ठीक है। इसलिए यहाँ पर ये वर्ड यूज हो रहा है होस्टिंग का। Web server can also support FTP and SMTP, file transfer protocol और सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल को भी यह सपोर्ट करता है। वेब सर्वर हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों हो सकता है। ऑब्वियसली हार्डवेयर का मतलब जहां पे आपका एचटीएमएल डॉक्यूमेंट सेव है और उसको प्रोसेस करने के लिए, ईमेल को प्रोसेस करने के लिए, वो सारी सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए प्रोग्राम्स की जरूरत पड़ती है। इसलिए सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर दोनों की यहाँ पे बात हो रही है। अब वेब सर्वर जब आप हार्डवेयर की बात करते हो तो एक प्रकार का ये कंप्यूटर या यूं बोले कि ये सीपीयू होता है, जहां पर you know वो सॉफ्टवेयर को भी अपने पास रखता है, प्लस आपको स्टोरेज स्पेस भी देता है, जहां पर वो सारे एचटीएमएल डॉक्यूमेंट को स्टोर कर लेते हैं। और जब आप एचटीएमएल डॉक्यूमेंट की बात कर रहे हैं मतलब वेबसाइट की बात कर रहे हैं, और इसमें आपका पूरा text, image, you know program, code सारा कुछ उसमें इंक्लूड हो सकता है, जो मैंने यहाँ पे क्या किया, लिख दिया है। अच्छा, वेब सर्वर सॉफ्टवेयर के अगर हिसाब से अगर देखोगे तो ये क्या करता है, यहाँ से कोई भी रिक्वेस्ट जाती है, जैसे मान ले आप, मान लो आपने कोई वेब एप्लीकेशन बनाई, अगर आपके पास किसी डेटा को ओपन करने की रिक्वेस्ट आई तो उससे रिलेटेड प्रोग्राम जो होगा वो एग्जीक्यूट होगा, तो वहां पर वेब सर्वर में जो सॉफ्टवेयर अवेलेबल होता है उसकी जिम्मेदारी आ जाती है। ये सारी बातें आप ध्यान रखिएगा। इसके बाद में अब हम बात करते हैं किसकी, हमारी वेब होस्टिंग की। तो बेसिकली वेब होस्टिंग एक प्रकार की सर्विस है that provide resources such as CPU, RAM, storage, connection and necessary services to store and manage and serve a website और application in the internet and make it part of WWW। तो आपने अगर कोई वेबसाइट बनाई, उस वेबसाइट को जैसे मैंने पहले बोला अगर आपको लाइव करना है so that across the globe लोग उसको ओपन कर सकें, तो उसके लिए आपको वेब होस्टिंग सर्विसेज के लिए अप्रोच करना पड़ता है। ये जो वेब होस्टिंग सर्विस होती है ये आपको सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर दोनों प्रोवाइड करती है। खासकर अब वेब होस्टिंग सर्विस बोल रहे हैं तो ये सारी सुविधाएं कहाँ से मिलेंगी आपको, हार्डवेयर की, सॉफ्टवेयर की? तो वो वेब सर्वर इनके पास होते हैं जिनको ये रेंट पे आपको प्रोवाइड करते हैं, उसके बिहाफ में आपसे कुछ पैसे लेते हैं, तब जाके आप अपने डॉक्यूमेंट्स को या वेबसाइट को वहां पर स्टोर करते हैं, अपलोड करते हैं और लाइव कर पाते हैं, और वो फिर फाइनली आपके इस डब्ल्यू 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 जो यहाँ पर आपने देखा लिखा हुआ है का पार्ट बनते हैं। एक बार आपकी वेबसाइट और एप्लीकेशन होस्ट हो जाती है, उसके बाद अक्रॉस द ग्लोब इंटरनेट में कोई भी उसको प्रयोग कर सकता है। तो ये बात हुई हमारे वेब होस्टिंग की। Web host I mean website को अगर आपको होस्ट करना है तो उसके क्या स्टेप्स हैं? ऑब्वियसली आप सबसे पहले तो अपने सारे वेब पेजेस को रेडी कर लो।
जो आपस में एक दूसरे के साथ इंटरनेट है, इंटरकनेक्टेड होंगे। अब आपको इसका क्या चाहिए, नेम चाहिए जिसके थ्रू आप इसको एक्सेस करो। अब नेम का मतलब हमको इसका एड्रेस चाहिए रहेगा, जिसको कि हम क्या बोलते हैं, डोमेन नेम। अब ये डोमेन नेम जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो W W W dot techtipnow dot in. अब ये डोमेन नेम आपको अपने मन से तो बना नहीं सकते, आपको इसको परचेस करना पड़ेगा। तो ये आपको जो डोमेन सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, एक्चुअली जो वेब होस्टिंग सर्विसेज होती हैं वही आपको इसकी सर्विसेज भी प्रोवाइड करती हैं, जहां से आप डोमेन नेम परचेस करोगे। आप उसको रजिस्टर करना यहाँ पे लिखा हुआ, रजिस्टर का मतलब उसके बिहाफ में आपको पैसे तो देने पड़ते हैं जो हर साल आपको देना है। ये डोमेन नेम आपने परचेस किया, ये नाम या एड्रेस मिलने के बाद आप उस वेब होस्टिंग सर्विस में जाते हैं, जो भी आपको पसंद आए उसका पर्टिकुलर रेट रहता है कि भैया मेरा ये सर्वर है, इतना आपको एक साल का देना रहेगा, ये ये सर्विसेज आपको मिलेंगी, इस प्रकार का सीपीयू, इतना GB space and so on. फिर उसको आप सेलेक्ट करते हैं, जहां पर आपको वेब स्पेस मिल जाता है उसके लिए भी आप पैसा दे देते हो, तो आपको डोमेन के लिए भी पैसा देना है, वेब सर्वर के या होस्टिंग के लिए उसके लिए भी पैसा देना है, जहां आपके ऐप की एच टी एम एल डॉक्यूमेंट्स या वेबसाइट्स क्या होंगी, स्टोर होंगी। उसके बाद में आप क्या करते हैं कि भैया जैसे देखिए आपने डोमेन नेम डाला, मैंने लिया W W dot techtipnow dot in, यहाँ पर आपका ये सीपीयू है जहां पर इस techtipnow डॉट इन से रिलेटेड जितनी भी फाइल्स हैं उसको आपने सबको डाल दिया। सवाल ये पैदा होता है कि अगर कोई यूजर इस एड्रेस को ओपन करेगा तो वो डायरेक्ट यहीं तक रीडायरेक्ट करेगा, ऐसे कैसे होगा? तो इस एड्रेस को इस आपके फाइल या जो वेब सर्वर में आपका डेटा है उसके साथ इसका क्या होता है, मैपिंग होता है। मैपिंग के लिए आईपी एड्रेस का इस्तेमाल किया जाता है। तो वो एड्रेस के द्वारा जब इस डोमेन नेम को आपकी फाइल्स के साथ, वेब पेजेस के साथ एसोसिएट कर दिया जाता है, सो that उसके बाद जब आपकी वेबसाइट को कोई भी इस एड्रेस से ओपन करेगा तो उससे रिलेटेड डेटा आ जाता है। तो ये पॉइंट हो गया map IP address of web server to the domain name of your site. उसके बाद स्पेस मिलता है, वहां पर आप अपना यूजर लॉगिन आईडी पासवर्ड जो भी बनाना बनाइए, अपना डेटा को अपलोड कर दीजिए और वो फर्स्ट क्लास काम करना शुरू कर देता है। तो ये तो बात हुई हमारे वेबसाइट को कैसे आप होस्ट करते हैं, वेब होस्टिंग का प्रक्रिया। वेब सर्वर में भी लगभग यही बातें आ जाती हैं। अब बात आई, ये तो पूरी कहानी हो गई इंटरनेट एंड वेब की। अल्टीमेटली आपका जो डेटा है वो कहाँ डिस्प्ले होता है, आपके वेब ब्राउजर में होता है ना। तो वेब ब्राउजर क्या है, एक प्रकार का एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है जो कि आपको फैसिलिटी देता है, आपको हेल्प करता है जो भी इंटरनेट में अवेलेबल इंफॉर्मेशन है उसको आप देख सकें। It display information retrieved from web server in HTML format, जो मैंने पहले भी चर्चा की कि वेब ब्राउजर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन एचटीएमएल के फॉर्म में ही देगा।
आप चाहे तो पीएचपी में अपना वेब पेज बनाओ, चाहे पाइथन में बनाइए। जब वो खुलेगा कहाँ पे? आपके वेब ब्राउजर में। तो इस ब्राउजर में जब वो खोलोगे आप तो वो पीएचपी या किसी में भी लिखा रहेगा, अल्टीमेटली वो रेंडर हो जाता है किसमें, आपके एचटीएमएल में, तब जाके वो आपकी स्क्रीन पे या वेब ब्राउजर में दिखाई देता है, इसलिए एचटीएमएल फॉर्मेट। वेब ब्राउजर आप जानते ही हैं, क्रोम है, मोजिला है, Internet Explorer, Opera and so on. Open source का क्वेश्चन पूछा जाता है तो याद रखिए ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर में मोजिला को हम कंसीडर करते हैं। It is free and open source. I guess आपको ये क्लैरिटी मिल गई होगी। तो ये तो बात हो गई वेब ब्राउजर की। अब ईमेल की अगर आप बात करते हो तो ईमेल आपको मालूम है, इलेक्ट्रॉनिक मेल एक इंटरनेट की एप्लीकेशन है जिसके द्वारा आप मैसेजेस को लिख के किसी को भी भेज सकते हैं। जब आप ईमेल की बात करते हो तो उसके लिए सबसे ज्यादा आवश्यक चीज है ईमेल एड्रेस। जब तक आपका स्वयं का कोई ईमेल एड्रेस नहीं होगा और सामने वाले का ईमेल का एड्रेस नहीं होगा तब तक आप कैसे मैसेज या मेल कर पाओगे। तो ईमेल एड्रेस जब आप बनाते हैं तो इसके लिए ईमेल सर्विस प्रोवाइडर्स होते हैं। क्या होते हैं? ईमेल के सर्विस प्रोवाइडर्स। ये ईमेल सर्विस प्रोवाइडर जैसे कि अब जीमेल, जीमेल क्या है? ईमेल सर्विस प्रोवाइडर है। जैसे कि आप बोलें हॉटमेल, जैसे कि आप बोल सकते हैं रेडिफ मेल, ये सब आपको ईमेल की सर्विस की सुविधाएं आपको प्रोवाइड करती हैं। ठीक है, आप किसी में भी जाइए आपको ईमेल एड्रेस बनाना पड़ेगा। अब ईमेल एड्रेस जो होता है आप देखिए अपनी स्क्रीन पे, एक तो आपका नाम होगा, एट द रेट सेपरेटर होगा और फिर जिस सर्विस प्रोवाइडर से आपने लिया उसका वो डोमेन नेम होता है। इस तरह से आपका ईमेल एड्रेस तैयार हो जाता है। फिर सामने वाले का एड्रेस को लेके आप ईमेल करना उसको शुरू कर देते हैं। ईमेल के कंपोनेंट को आप ध्यान रखिए, टू जहां पर कि ईमेल का एड्रेस आप जिसको भेजना है उसको डालते हैं। एक से ज्यादा लोगों को भेजना है तो सीसी या बीसीसी कर सकते हैं। सीसी का फुल फॉर्म है कार्बन कॉपी, बीसीसी का होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। अगर आपने टू के बाद दस लोगों को सीसी कर दिया तो उन दसों को आपका ईमेल मतलब उनको ये पता चल जाएगा कि ये दस लोग कौन-कौन हैं जिनको मेल गया, सबको वो एड्रेसेस दिखते हैं। लेकिन अगर आपको नहीं दिखाना है, आपने दस लोगों को मेल भेजा लेकिन किसी को भी ये पता ना चले कि भैया ये दस लोगों को मैंने मेल भेजा, आप तक मेल आई मतलब आपको लगे कि सिर्फ आपका मेल आया, तो हम ब्लाइंड कार्बन कॉपी लिखते हैं। इसमें जो भी ईमेल एड्रेस आप स्पेसिफाई कर देंगे तो वो केवल रिसीवर को दिखेगा, बाकी जो एड्रेसेस हैं वो किसी और को दिखाई नहीं देते। फिर सब्जेक्ट में आप लिखते हैं कि जैसे एप्लीकेशन फॉर लीव या जो भी सब्जेक्ट आपका ईमेल का वो आप सब्जेक्ट बॉक्स में डालते हैं। उसके नीचे बक्सा रहता है जिसमें आप पूरी कहानी लिखते हैं, मेल करते हैं। और अगर आपको कोई फाइल अटैच करनी है तो अटैचमेंट का बटन रहता है, उसमें जाके फाइल अटैच कर देते हैं। ये सब आप जानते ही हैं। ऑनलाइन में, ऑनलाइन एडुकेशन जब चल रहा था कोरोना कोविड टाइम पे, तो आपने भरपूर ये सब किया होगा। फाइनली सेंड बटन दबाइए और आपका मेल चले जाता है। तो इस प्रकार से ये ईमेल के कंपोनेंट्स को ध्यान रखिएगा। बात आती है सीसी और बीसीसी की।
आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा। सीसीसी का फुल फॉर्म याद रखो पहले कार्बन कॉपी, और बीसीसी का याद रखो ब्लाइंड कार्बन कॉपी। अच्छा, email address in CC are visible to all the recipients, और बीसीसी में जो होता है that are not displayed to any of the recipients, ठीक है। रिप्लाई टू ऑल अगर आप सेलेक्ट कर दोगे तो ऑल रेसिपिएंट्स को रिसीव मिल जाता है, जबकि इसमें रिप्लाई टू ऑल अगर आप सेलेक्ट करेंगे तो इसमें सभी रेसिपिएंट्स को उसका आंसर नहीं मिलता है। बस ये दो पॉइंट को आप ध्यान रखेंगे। ये तो बात हो गई हमारे किसकी, ईमेल की, जिसमें कि सीसी और बीसीसी का डिफरेंस। फिर अगली बात होती है हमारे वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल की, जो कि अगेन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वो आजकल जो व्हाट्सएप आप यूज कर रहे हो, आजकल जो आप जूम मीटिंग के लिए जो जूम कॉन्फ्रेंस यूज करते हो या गूगल मीट यूज करते हैं, ये सब वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल करते हैं। बेसिकली ये ऐसी टेक्नोलॉजी या प्रोटोकॉल है जो आपको वीडियो और ऑडियो सर्विसेज प्रोवाइड करता है। वीडियो ऑडियो कॉल आप कर सकते हैं इंक्लूडिंग टेक्स्ट एज वेल, जहां पर माइक्रोफोन और स्पीकर का इस्तेमाल होता है। इसका फायदा ये है, ये लो कॉस्ट है और इसकी फंक्शनैलिटी इंक्रीज होती है। इसमें आपको देखा होगा आपने कि जब आप नॉर्मल कॉल करते हो उसकी जगह व्हाट्सएप कॉल करते हैं तो आपको क्लैरिटी ज़्यादा मिलती है, स्टीरियोफोनिक साउंड भी कई बार आ सकता है। It depends upon how the kind of internet service is there, right. So ये हुआ voice over internet protocol. Advantages की बात करोगे, ये सस्ता है, इजीली अवेलेबल है। डिसएडवांटेज, चूंकि इंटरनेट कनेक्टिविटी पे, कनेक्टिविटी पे ये बेस्ड होता है तो ऑडियो वीडियो की गारंटी तभी आपको मिलेगी जब इंटरनेट की कनेक्टिविटी अच्छी होगी। बड़े शहरों में आप जियो फाइबर लगा रहे हैं, नॉर्मल मोबाइल में अगर करोगे तो हो सकता है सही नहीं मिले, तो जियो फाइबर लगा लेते हैं ताकि बैंडविड्थ ज़्यादा मिले और आप सही तरीके से इंटरनेट यूज़ करें, तब आपको क्लैरिटी ज़्यादा मिल जाती है। अच्छा, ये जरूरी नहीं है कि इमरजेंसी नंबर्स जो है इस पे वर्क करें, ठीक है ना, तो वो भी ध्यान रखिए। और ये पूरी की पूरी तरह इंटरनेट या उसके protocol, that is voice over internet protocol, जिसका main protocol IP internet protocol होता है, उस पर डिपेंड करता है। तो ये डिसएडवांटेजेस है जिसका आप ध्यान रखेंगे। The next and very important point is what, your chat. Chat आप जानते ही हैं, रियल टाइम कम्युनिकेशन होता है। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है चैट और ईमेल के बीच के डिफरेंस की। ईमेल क्या है, वो रियल टाइम नहीं है, वो ऑफलाइन भी होता है, आपने भेज दिया सामने वाला लाइव हो, ऐसा जरूरी नहीं है। चैट में रियल टाइम कम्युनिकेशन है। ईमेल किसी भी टाइप ऑफ सर्विस प्रोवाइडर के ईमेल में आप भेज सकते हो। चैट में सेम सर्विस प्रोवाइडर से ही होने से आप एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट कर पाते हैं। So it's a real time communication service on the internet that offers an instant transfer of message between people at the different geographic location. ये जूम मीटिंग है, आप बैठे हो इंडिया में, एक बंदा बैठा है अमेरिका में, डिफरेंट लोकेशन में जूम मीटिंग के द्वारा आप एक दूसरे के साथ लाइव हो, तो ये चैट का फायदा है। For chatting all who are communicating must be online at the same time. हाँ, ऑनलाइन होना चाहिए, जरूरी है इसमें, नहीं होंगे ऑनलाइन तो ऑब्वियसली आप कम्युनिकेशन कर ही नहीं सकते। कुछ इंपॉर्टेंट चैट सॉफ्टवेयर हैं, Google Talk, Skype, Yahoo Messenger, WhatsApp, Hangout, Reddit Messenger, तमाम जितने आप जानते होंगे।
ये चैट की बात हो गई। इसके बाद में मैं बात कर रहा हूँ कुकीज़ की। आपकी कुकीज़ का डेफिनेशन ये कि स्मॉल टेक्स्ट फाइल जो कि यूज़र के कंप्यूटर में कई दफ़ा अपने आप, आजकल तो अपने आप ही होने लग गई, अदरवाइज ये यूज़र के कंप्यूटर में जब आप किसी वेबसाइट को ओपन करते हो तो क्रिएट होकर डाउनलोड हो जाती है। फ़ायदा इसका ये है कि ये यूज़र की ब्राउजिंग you know activity को या उसकी ब्राउजिंग एक्सपीरियंस को एनहांस करता है। दूसरे तरीके से आपने अगर अपने स्क्रीन पे अम्मी जान या अमेजॉन वेबसाइट को ओपन किया, आपने यहाँ पे जूता खोजा, अगले दिन आप फिर से उसी को खोलते हो तो जूते ही जूते आपके स्क्रीन पे आपको दिखाई देते हैं अमेजॉन की वेबसाइट में। क्यों दिखाई देते हैं? जब आपने अमेजॉन खोला, आपके अमेजॉन के वेब सर्वर से आपके क्लाइंट में, आपके कंप्यूटर में एक कुकी यहाँ पे आके डाउनलोड हो गई। अब ये कुकी क्या कर रही है, जो भी आपने सर्च किया उसका अपना डेटा अपने पास रखती है। दोबारा नेक्स्ट डे जब आप उसी अमेजॉन को ओपन करते हो, ये कुकी एक्टिव होती है, इसका डेटा वापस जाता है अमेजॉन के सर्वर पे। उस सर्वर में वही डेटा प्रोसेस होता है, उसको समझ में आता है कि आपका इंटरेस्ट किसमें है, उसकी बेसिस पे रिजल्ट वापस आपकी स्क्रीन में दे देता है। तो ये पर्पस है कुकी का। तो ये ब्राउजिंग एक्सपीरियंस को एनहांस करता है। बट आजकल जो है ज़ॉम्बी कुकी भी होने लगी है, जो बेसिकली आपके आपके सिस्टम को नुकसान भी पहुंचा सकती हैं, आपके लिए नुकसानदायक भी हो सकती हैं। इसलिए कुकी के डाउनलोड होने पर आप ध्यान रखें, समय समय पर इसको क्लियर भी करते रहें, क्योंकि ये कभी भी डेंजर आपके लिए साबित हो सकती है। ये तमाम बातें हुई आपके Internet and web से रिलेटेड Class 12 ip के। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा, जिसको हम लोग बोलते हैं एड ऑन्स एंड प्लगइन्स। आप अपनी स्क्रीन पे देख भी पा रहे होंगे। अब एड ऑन्स एंड प्लगइन्स जो है ना, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप जरूर ध्यान रखिएगा। Add on and plugins basically क्या है, देखिए add on and plugins are the tools that help to extend and modify the functionality of the browser. तो ब्राउजर जो आप यूज कर रहे हैं उसकी फंक्शनैलिटी को इंक्रीज करते हैं। नाउ ये दोनों टूल जो हैं, मतलब ब्राउजर की परफॉर्मेंस को बढ़ाते हैं, बट दोनों में कुछ डिफरेंसेस हैं। क्या डिफरेंस है? प्लगइन्स जो होता है वो एक कंप्लीट प्रोग्राम होता है और may be third party software, ये इंडिपेंडेंट प्रोग्राम होता है, जो कि जैसे कि यहाँ पे फ्लैश या जावा की बात कर रहे हैं, ये बेसिकली प्लगइन्स हैं। फ्लैश प्लेयर जैसे वीडियो वगैरह चलाना है अलग से आपको, आजकल हालांकि इसका प्रचलन कम हो गया है, तो प्लगइन्स जो है उसके द्वारा भी आपके ब्राउजिंग की एप्लीकेशंस बढ़ जाती हैं, आपको ज़्यादा बेहतर सुविधाएं मिलती हैं। लेकिन प्लगइन सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर दिया जाता है, आप होस्ट कंप्यूटर में भी डाल सकते हैं और ब्राउजर की हेल्प से उसमें इंफॉर्मेशन को आप देख सकते हैं। ये एक बात हुई। दूसरे हैंड पे एड ऑन्स जो होते हैं ना, ये कंप्लीट प्रोग्राम नहीं होते हैं and so is use to add only a particular functionality to the browser. तो जैसे गूगल एक्सटेंशन है, तो वो एक्सटेंशंस जो होते हैं वो बेसिकली क्या किसका काम करते हैं, आपके एड ऑन्स का काम करते हैं। ये इंडिपेंडेंट सॉफ्टवेयर्स नहीं होते हैं और एक पर्टिकुलर फंक्शनैलिटी को ही आपके स्क्रीन पे क्या करते हैं, आपके सॉरी वेब ब्राउजर में क्या करते हैं, एड ऑन कर देते हैं। जैसे यहाँ पर ये गूगल रिकमेंडेशन एक्सटेंशन में जाएंगे, जैसे ये अलग अलग है, आप अपने गूगल एक्सटेंशन को भी ओपन करके बहुत सारे एक्सटेंशन प्लगइन्स मतलब एड ऑन्स को क्या कर सकते हैं, ओपन करके अपनी जरूरत के हिसाब से अपने सिस्टम में डाल सकते हैं। तो ये डिफरेंसेस को आप याद रखिएगा कि प्लगइन्स एंड एड ऑन्स क्या हैं। तो बेसिकली प्लगइन इंडिपेंडेंट सॉफ्टवेयर्स हैं, एड ऑन्स जो होते हैं वो बेसिकली ब्राउजर का ही एक्सटेंडेड फंक्शनल का स्मॉल प्रोग्राम होता है जो उसी के साथ एसोसिएटेड होता है। तो ओवरऑल ये था आपके इंटरनेट एंड वेब से रिलेटेड पूरा एक सिंगल लेक्चर, जहां पे Computer network और इंटरनेट को हमने डिस्कस किया। उम्मीद करता हूं कि ये जितने भी पॉइंट्स मैंने आपके साथ अभी डिस्कस किए हैं आपकी कमिंग एग्जाम की प्रिपरेशन में आपको डेफिनेटली हेल्प करेंगे एंड सो दैट आप बेहतर तरीके से अपने एग्जाम में परफॉर्म कर पाएं। इसी उम्मीद के साथ आज के सेशन में यहीं तक। जल्दी मिलते हैं नए चैप्टर नए सॉल्यूशन कॉन्सेप्ट के साथ में। वीडियो पसंद आए लाइक और शेयर करिएगा और चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, मत करिए कंजूसी, ठीक है, सब्सक्राइब कर दीजिए। जल्दी मिलते हैं फिर, bye bye and take care.